Good evening guys, Jai Hind. Welcome to India's largest learning platform Unacademy, and you are on UPSC. UPSC पर आपका स्वागत है। और चलिए हम Unacademy के साथ UPSC civil services exam GS को क्रैक करेंगे ऑल टुगेदर। तो गाइस प्लीज़ इसको ज्वाइन कर लें फटाफट। Is anyone there? I am waiting for you guys. Let's join the class. के बाद से फिर हम इसको शुरू करते हैं। Okay, then first I am going to tell you that UPSC CSE GS की जो जितनी अच्छी तैयारी यहाँ पे आप कर सकते हैं वहाँ दूसरी जगह पे नहीं कर सकते। और उसके लिए अगर आप रियली सीरियस हैं UPSC के लिए तो you must go for the Unacademy subscription. Why it is so, क्यों जरूरी है? The first thing which you get is daily live classes here, where you can chat with your educators. Vardita, welcome. Prajapati साहब, हेलो, मोस्ट वेलकम एवरीवन। फटाफट इसको शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोग भी क्लास को आकर के देख सकें। तो you can answer polls here. और ये सभी ऐसे होगा जब आपकी क्लासेस चल रही होंगी। होता क्या है कि जब आप तैयारी करते हैं और अपने प्रिपरेशन को कर रहे होते हैं तो उस समय क्या होता है कि आपको मतलब पता नहीं होता कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। आपने अभी तक जो भी क्लासेस ली उसमें आपने देखा होगा कि जो भी आ, मैं क्वेश्चंस लेके आया, टेस्ट लेके आया, मैराथन सेशन भी किया पेंटिंग के ऊपर, और इसके अलावा भी जो पहले हमने आर्किटेक्चर्स वगैरह के बारे में किया था, तो उससे थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया लग गया होगा। बट अगर अच्छी तरीके से अगर आप इसको समझना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो फिर ये Subscription ले लें। देखिए स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज यहाँ पे आपको मिलती हैं। अगर आप Subscription लेते हैं तो स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज का मतलब कि जो भी चीज़ें हम आपको पढ़ाएंगे इट इज़ टोटली रेलिवेंट। जो भी अभी देखिए, अभी हम पेंटिंग पढ़ रहे हैं, anything even a single line जो है वो सिर्फ उतनी है और उससे ज़्यादा नहीं आएगा, उतनी है जितना कि आपके एग्जाम में आएगा। प्रणाम गुरुदेव, प्रणाम प्रजापति साहब। इसको शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोग भी आकर के तो देख सकें, ठीक है। तो दूसरा क्या होता है, Unlimited Access होता है। इसके ऊपर जितनी भी वीडियोज़ हैं आप जिसकी भी देखनी चाहें उसकी live class आप ले सकते हैं, रिकॉर्ड कोर्सेज, रिकॉर्डेड कोर्सेज उसकी देख सकते हैं, और वो भी बिल्कुल ही अपने आराम से, अपने हिसाब से। Jeena Chauhan welcome, good evening. देखिए यहाँ पे हंड्रेड प्लस top educator आपको मिलते हैं। सुदर्शन गुर्जर साहब हैं, मृणाल पटेल हैं, प्रकाश कुमार हैं, मुदित गुप्ता हैं, रोमन सैनी हैं, आयुष सांगी हैं, अमन शर्मा हैं, दीपांशु सिंह हैं और आशीष मलिक हैं। मेरे बारे में जानिए, मैं हूं Yashwant Singh, master of arts English मेरी क्वालिफिकेशन है, employed with government department and I can not tell you more because कई बार मैं आपको बता चुका हूँ Indian official secret act, when you will also be selected somewhere as and you will be working as a government official, तो आपको नहीं बताना चाहिए।
ठीक है। I will help you crack UPSC CSE। मैं पूरी तरीके से at least I am taking guarantee कि जो आपका हिस्ट्री वाला पोर्शन है, you will never be left behind, कभी भी पीछे नहीं छोड़ेंगे। टी डॉट एम ई, ये देखिए, ये है मेरा टेलीग्राम चैनल, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। आज भी प्रजापति साहब नमस्कार, Nitasha Panda good evening, most welcome. और इसको शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोग भी आकर के इसको देख सकें। देखिए ये आज जो हम पढ़ने वाले हैं, मैंने इस ग्रुप में ऑलरेडी इसका पीडीएफ शेयर कर दिया है ताकि आप लोग आए तो you must be you must be prepared, थोड़ा सा आप मतलब प्रिपेयर्ड हो गया है। हाँ जीना चौहान, मैं Unacademy पे भी क्लास ले रहा हूँ हिस्ट्री की। एक क्लास मैंने सैटरडे को लिया था रात को 10 बजे, एक या डेढ़ घंटे की क्लास मेरी Unacademy पे भी है। वहाँ पे मैंने एंशिएंट हिस्ट्री शुरू की है, तो I hope कि सब लोगों को उसको ज्वाइन करना चाहिए। 10 बजे आप बिल्कुल देखें। प्रणव साहब गुड इवनिंग। तो ये जो भी हम पढ़ेंगे उसका मैं पीडीएफ इसके ऊपर शेयर कर रहा हूं। आज का भी पीडीएफ मैंने शेयर कर दिया, तो फटाफट ये जो मेरा टेलीग्राम चैनल है इसको ज्वाइन कर लें। देखिए 15,519 प्लस कोर्सेज हैं आपकी पूरे UPSC CSE की। यहाँ पे polity, governance and international relation की आपको 330 हैं, हिस्ट्री की 323 हैं, करंट अफेयर्स की 287 हैं, ज्योग्राफी की 272 हैं और ऑप्शनल है 231, इंडियन इकोनॉमी 174, 116 है, science technology, environment and ecology 113, practice strategy 105, NCERT जो है वो आपको 99 courses, art and culture 81 courses, answer writing courses जो है आपकी 61 है। बहुत ही आसान है। अगर आप Android फ़ोन यूज़ करते हैं तो अपने गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, और अगर आप एप्पल यूज़ करते हैं तो एप्पल स्टोर पे जाइए। और इसके बाद से यहाँ पे दो तरह के Subscription आप ले सकते हैं। कौन कौन से? एक तो हो गया हमारा प्लस। प्लस में क्या होता है, देखिए आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर पढ़ाते हैं, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होती हैं, उसके बाद से स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाते हैं, और लाइव टेस्ट एंड क्विजेस होती हैं। और देखिए अगर प्लस में आप लेते हैं तो it's not only me, even the top hundred educators जो मैं आपको पहले दिखाया सीएससी, UPSC, सीएससी डोमेन में, किसी को भी आप देख सकते हैं आराम से जाके वहाँ पे, ठीक है। और ये जो है कोर्सेज के रेट्स यहाँ पे लिख रखे हैं, 40,500 के हैं। मेरा कोड RYS10 यूज़ कीजिए, आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा और 36,450 का मिलेगा। 12 मंथ्स 49,500 है, forty four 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 forty four five five zero का मिल जाएगा। 24 मंथ्स का है देखिए, और 36 मंथ्स का है। वैसे ही अगर आइकनिक लेते हैं तो आइकनिक थोड़ा सा और उससे बेहतर है। ये जो चार चीज़ें मैंने बताई कि इंडिया के बेस्ट एजुकेटर आपको पढ़ाते हैं, इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस होती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज और पीडीएफ्स आपको मिल जाते हैं, और live mock test and quizzes होती हैं। उसके अलावा आपको वन टू वन गाइडेंस के लिए बिल्कुल ही पर्सनल कोच दिया जाता है। उसके अलावा रेगुलर मेंस क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस होती है वहाँ पे, स्टडी ट्रैकर प्लान होता है आपके लिए, स्टडी बूस्टर सेशंस होते हैं, और इस तरह से सारी चीज़ें, मतलब आइकॉनिक बहुत ही बेहतर है। 12 मंथ्स का है ये कम से कम।
ये सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड का है, मेरा कोड RYS10 का यूज़ कीजिए, sixty seven zero five zero का मिल जाएगा। ट्वेंटी फोर मंथ्स का one one five seven fifty का मिल जाएगा, one zero four, one seven five का। थर्टी सिक्स मंथ का one fifty three seven fifty का मिलेगा और one thirty eight three seventy five का मेरा कोड यूज़ करने के बाद आपको मिल जाएगा। फटाफट इसको शेयर कर दीजिए, बस हम इसको कंप्लीट करके तुरंत ही शुरू करेंगे पेंटिंग्स के बाकी वाले हिस्से को। एक क्लास और होगी, पूरी पेंटिंग खत्म हो जाएगी। उसके बाद पेंटिंग के ऊपर हम क्वेश्चंस करेंगे। फिर मैं आपको तब तक अभी जो इंडियन डांस फॉर्म का मैं पीडीएफ अभी प्रिपेयर ही कर रहा हूँ, उसमें बहुत सारी गलतियां हैं हिंदी वाले हिस्से में, तो मैं उसको प्रूफ रीड कर रहा हूँ और उसको तुरंत ही पीडीएफ जो अपना टेलीग्राम ग्रुप है उसमें हम डाल देंगे, आप सभी लोगों को मिल जाएगा। फिर आ, मैं बता रहा हूँ six months batch course UPSC CSE के लिए फिर से आप लोगों के लिए एटीन फरवरी से स्टार्ट हो रही है। बाइलिंगुअल है, हिंदी है, देखिए ये मतलब जो सिक्स मंथ्स की है, वैसे ही इंग्लिश है, बाइलिंगुअल है, ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल अच्छी तरह से मिल जाती हैं। Complete one years batch course जो है UPSC CSE के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए, ये भी आपको बिल्कुल तरह से बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश तीनों में मिल जाता है। Complete two years batch course अगर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए अपीयर हो रहा है तो उसके लिए भी एटीन फरवरी को स्टार्ट हो रही है और बाइलिंगुअल हिंदी इंग्लिश तीनों ही है। एनसीईआरटी बैच कोर्स जो है वो भी एटीन फरवरी से, और ये भी बाइलिंगुअल हिंदी इंग्लिश, और सबकी स्टार्टअप डेट जो है अठारह को है, तो आप लेट नहीं हुए, फटाफट इसको ले लीजिए। Unacademy में प्लस आप ऑप्शनल और आइकनिक जीएस जो लेते हैं, ये इसका जो कंबाइंड पैक है वो eighty eight seven zero five का है, ट्वेंटी फोर मंथ्स का one thirty one five ten का है और थर्टी सिक्स मंथ का है। ये ऑलरेडी थर्टी सेवन परसेंट ऑफ है और one sixty seven two twenty का है। देखिए अगर दोनों ही प्लस, मतलब कि इसमें तो जीएस वाला हिस्सा आइकनिक ले रहे थे, लेकिन अगर दोनों ही प्लस लेते हैं आपको तो ट्वेल्व मंथ का सेवेंटी वन जीरो थ्री का है, ट्वेंटी फोर मंथ का नाइन्टी नाइन सिक्स एट्टी का है और थर्टी सिक्स मंथ का वन ट्वेंटी वन टू हंड्रेड का है। ओके गाइज, तो आप ही रेडी? फटाफट प्रणव साहब बताइए, सबको आपने शेयर कर दिया और इसको हम शुरू करते हैं। प्रजापति साहब, पांडा, जीना चौहान, इसको हम शुरू करते हैं। ओके चलिए, इससे पहले हमने जाना था मिनिएचर पेंटिंग्स के बारे में। भारत के बारे, भारत में जो भी पेंटिंग्स हैं उसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। थोड़ा सा इसका प्रिल्यूड जान लीजिए। पेंटिंग के बारे में हमने जाना था, व्हाट इज पेंटिंग. पेंटिंग जो है एक दृश्य कला है, it is not a performance art. ये परफॉर्म करने किए जाने वाली प्रदर्शन कला वहां पे नहीं होती है, ठीक है, प्रदर्शन कला नहीं होती है। भारत में पेंटिंग का इतिहास कब से, हम भीमबेटका की गुफाओं को अगर देखें तो वहां पे टोटल मिला के सात चरण की, सेवन फेजेस की, सेवन पीरियड्स की हमको पेंटिंग मिल जाती है। इवन ईसा से दस हजार साल पहले की पेंटिंग मिलती है। उसके बाद इसी को आगे बढ़ते हुए और सबसे जो लेट वहां की मिलती है हाँ, तो और जो सबसे लेट पेंटिंग हमको भीमबेटका में मिलती है वो है मध्ययुगीन काल की, मतलब जो कि हमारा मेडिवल टाइम्स की, राइट। तो शुरुआती से लेकर के वो ऐसी जगह है कि वहां पे जा जा करके लोग पेंटिंग अपना बना दिया करते थे। फिर हमने आगे बढ़ते हुए जाना कि मूरल्स आए। मूरल्स में हमने जाना कि मूरल्स की शुरुआत जो है लगभग 200 बीसी के आसपास से लेकर के 1000 बीसी के 1000 एडी के बीच में रही है, राइट। उसके बाद हमने देखा था कि भारत में एक नई तरह की पेंटिंग शुरुआत हो गई जिसको कि हम मिनिएचर पेंटिंग करते थे, मिनिएचर पेंटिंग कहते थे, ठीक है। अब इन मिनिएचर पेंटिंग में हमने जाना था कि ये मुख्यतः दो प्रकार की होती है। एक तो होती है Pala school of miniature painting, ठीक है, Pala school of miniature painting. ये जो था हमने जाना था कि लगभग 700 एडी से लेकर के और 1100 एडी के बीच की है ये, राइट। यही हमने जाना था। कहीं पे भी अगर मैं गड़बड़ कर रहा हूं, बिकॉज आप लोग बहुत सारी क्लासेस देख चुके हैं, प्लीज स्टॉप मी अप, लिखिए कि सर यहाँ पे आपने गलत बता दिया या यहाँ पे ये चीज नहीं बताई, प्लीज स्टॉप मी अप, ठीक है। फिर पाल शैली जो है जैसे 1100 में ये होती है, उसी समय में पाल जो होते हैं, मैंने हमने पढ़ा था कि जब हम अर्ली मिडिवल पढ़ते हैं, अर्ली मिडिवल जो मध्ययुगीन काल का जो शुरुआती वाला दौर है जिसमें हम पाल प्रतिहार राष्ट्रकूटों के बारे में पढ़ते हैं, तो वहां पे बंगाल वाला जो हिस्सा था वो पालों के द्वारा शासित था। तो उनके द्वारा वो बहुत ही कला प्रेमी थे, उन्होंने एक पाल शैली को विकसित किया लघु चित्रकला की। उसके बाद उसी शैली में अलग अलग जगहों पे कई सारे मतलब वहां के रीजनल जो चीजें थी वो आ गई। बंदा वर्मा नमस्कार, आइए, मोस्ट वेलकम, देखते हैं, ठीक है। फिर हम देखेंगे कि जब रीजनल चीजें इस पाल शैली में मिल गई तो अलग अलग जगहों पे यही शैली बाद में बिगड़ करके या कहेंगे आप इंप्रोवाइज होके और इंप्रूव होकर के अपभ्रंश शैली हो गई। वैसे अपभ्रंश का मतलब किसी भी चीज का बिगड़ा हुआ रूप होता है, राइट। लेकिन बिगड़ा हुआ आप नहीं कह सकते, पाल शैली बिगड़ गई, लेकिन उन प्रांतीय जगहों के लिए, उन मतलब क्षेत्रीय जगहों के लिए वो तो बिल्कुल ही नई चीज थी जो पाल शैली से मिलती जुलती थी और वहां का अपना भी टेस्ट होता था वहां पे। उसके बाद हमने जाना था कि मुगल शैली आई। मुगलों में जहांगीर जो था वो चित्रकारी, खुद से चित्रकारी करता था और काफी बेहतर था। कई लोगों ने मुगलों मुगल जब आए तो जो विषय वस्तु थी लघु चित्रकला की वो चेंज हो गई। इससे पहले जो भी होते थे पाल शैली में या अपभ्रंश शैली में, उसमें जो अधिकतर जो उसके थीम होता था, थीम या विषय वस्तु, वो हम देखते थे कि वो ईश्वरीय होता था, गॉड की पेंटिंग बनती थी। लेकिन मुगल आए तो वो मूर्ति पूजक नहीं थे, किसी भी अपने गॉड को, अपने अल्लाह को वो किसी भी फॉर्म में नहीं देखते हैं। तो जब फॉर्म में नहीं देखते तो उन्होंने पेंटिंग में भी इन सारी चीज़ों को डिसुएट कर दिया, मतलब करने से मना कर दिया। एक अकबर था, जिस भी रीजन से रहा हो, थोड़ा सा टॉलरेंट था, इसलिए आपको अकबर के समय में जो पेंटिंग्स हैं उसमें आपको religious theme, specially Hindu religious theme देखने को मिलती है, ठीक है।
आगे बढ़ते हुए हमने जाना था राजपूतों की शैली में, और उसके बाद अब हम आ गए हैं राजपूतों की शैली के बाद जो अगली दूसरी भी शैलियां हमारे यहाँ पे उभरी, उन शैलियों के बारे में हम पढ़ेंगे। खासकर हम पहाड़ी शैली के बारे में पढ़ेंगे, दक्कन शैली के बारे में पढ़ेंगे, और आज की क्लास में हम साउथ इंडिया साउथ इंडिया की जो मिनिएचर पेंटिंग्स है उसके बारे में पढ़ेंगे। अब आप में से कई कुछ पूछिए, मैं मैंने कहा दक्कन, दक्कन का मतलब होता है दक्षिण, और दक्षिण और साउथ इंडिया दोनों में अंतर क्या है? एनीवन, दोनों में क्या अंतर है? ठीक है, तो मैंने क्यों नहीं उसको बोल दिया कि भाई दक्कन ही साउथ इंडिया। दक्कन का मतलब भाई दक्कन का हम पठार कहते हैं या फिर दक्कन कहते हैं, इसका मतलब होता है कि हम यहाँ पे नीचे वाले हिस्से की बात कर रहे हैं। तो आप बताएंगे कि अगर मैं बोल रहा हूं कि Deccan school of miniature painting, और फिर से मैं एक चीज जो यहाँ पे नहीं लिखा हूं बोल रहा हूं South Indian school of miniature painting, दोनों में क्या अंतर है? चलिए देखना शुरू करेंगे, जब वहां पे हम पहुंचेंगे तो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहली बात हम जानेंगे Pahari school of miniature painting के बारे में, जो लघु चित्रकला की पहाड़ी शैली। पहाड़ी का मतलब क्या होता है? ओके, बहुत अच्छा पवन कुमार। देखिए स्कूल आप पूछ रहे हैं, what is the meaning of school? School का मतलब जो हम सभी जानते हैं, बच्चे भी जानते हैं, स्कूल का मतलब होता है विद्यालय। ठीक है, विद्यालय। बट ये विद्यालय यहां पे इसका मतलब नहीं है। पवन कुमार ध्यान दीजिए, विद्यालय यहां पे इस स्कूल का मतलब विद्यालय या विद्यालय नहीं है, ऐसी जगह नहीं है जहां पे आप स्कूल जाते हैं। यहां पे मतलब हुआ कि किसी भी कार्य को, जैसे अगर हम संगीत गा रहे हैं तो उस संगीत को गाने के लिए उसी संगीत में आप देखेंगे कि कुछ कुछ जगहें होंगी वहां पे बिल्कुल ही नई शैली होगी। तो यहां पे स्कूल का मतलब होता है शैली, तरीका। ठीक है, तरीका। जैसे फिर हम थोड़ा सा और देखते हैं, जैसे हमने वास्तुकला बनानी शुरू की, वास्तुकला बनानी शुरू की, इमारतें बनानी शुरू की, तो आप देखेंगे कि मुगलों के समय में अलग तरह की इमारतें बनी, तो आप उसको कहेंगे Mughal school of architecture, Mughal शैली की इमारतें, मुगल शैली की वास्तुकला। फिर हमने फिर राजस्थान में जाएंगे तो वहां पे आप देखेंगे कि भाई राजपूत शैली की इमारतें, ठीक है, तो राजपूत स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर। आपको बिल्कुल ये बात समझ में आ गई है पवन कुमार साहब? अगर आ गई है तो प्लीज लिखिए। Preeti Maurya good evening, Dharmendra Kumar Paswan good evening. हाँ बिल्कुल प्रणव सही बात बोल रहे हैं, हम कह रहे हैं विंध्या माउंटेन्स और नर्मदा नदी के बीच वाले हिस्से को दक्कन कहेंगे, लेकिन अभी आप यहाँ पे बिल्कुल सही हैं, और उससे जो आगे है और नीचे है उस वाले हिस्से को हम साउथ इंडिया कह देंगे। तो अब हम जब उसको पढ़ेंगे तो बेहतर तरीके से जाएंगे दोनों में क्या अंतर है। हम Deccan school of miniature painting कह रहे हैं तो वहां पे उसका मतलब क्या है। तो देखिए अभी हम जानेंगे पहाड़ी शैली की लघु चित्रकला के बारे में। स्कूल का मतलब शैली।
एक डिस्टिंक्ट स्टाइल। ओके, तो स्कूल का मतलब शैली। तो हमने जाना कि पहाड़ी शैली की मिनिएचर पेंटिंग। अब जब पहाड़ हम कहते हैं तो हम कहां के लोगों को पहाड़ी कहते हैं? देखिए हमारे यहाँ पे जो पहाड़ हैं विशेषता आपको हिमाचल प्रदेश में मिल देखने को मिलते हैं। वैसे तो पहाड़ आपको मध्य प्रदेश में भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। विंध्याचल पर्वत जो है वो भी तो हमारा पहाड़ी है, राइट, काफी पुराना पहाड़ है। Okay Gurjar Haryana welcome, good evening. तो अब हम क्या बोल रहे हैं कि अगर हम पहाड़ कह रहे हैं तो पहाड़ का मतलब हम विशेषता किस जगह से समझेंगे, तो हमारा यहाँ पे मुख्य फोकस होगा कि हम हिमाचल प्रदेश के पहाड़ों की बात कर रहे होंगे या उत्तराखंड के पहाड़ों की बात कर रहे होंगे या फिर स्पेशली हम जम्मू कश्मीर के पहाड़ों की बात कर रहे होंगे। यहां पे हम बात जो हमारे ईस्टर्न या फिर नॉर्थ ईस्टर्न जो साइड में पहाड़ है उनकी बात हम नहीं करेंगे, सेंट्रल इंडिया के जो पहाड़ हैं उनकी बात नहीं करेंगे, या दूसरे आप राजस्थान में भी एक पहाड़ है उसकी बात हम नहीं करेंगे। पहाड़ी हम कह रहे हैं तो पहाड़ी कहने का मतलब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मेरा मतलब तीन जगहों से है, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, उत्तराखंड और तीसरा जो हो गया वो हमारा हो गया हिमाचल प्रदेश। तो इन्हीं जगहों की पेंटिंग के बारे में हम पढ़ेंगे इस पहाड़ी शैली की लघु चित्रकला के बारे में। अब देखिए, हम देखेंगे कि जिस समय भारत में मुगल काल चल रहा था, अब मुगल काल कब से कब है, 1526 से लेकर के और जब तक अंग्रेजों ने यहां पे बंगाल वाले हिस्सों पे नहीं अपना पकड़ मजबूत कर लिया, यानी कि 1757 तक, ठीक है। तो आप इस काल को मुगल काल कह सकते हैं। तो जब इस काल को मुगल काल कह सकते हैं तो जैसे मुगलों के यहां अपनी लघु चित्रकला काफी अच्छी थी, वैसे ही हमने इससे पहले क्लास में पढ़ा था कि राजपूतों के यहाँ भी अपनी जो चित्रकला थी वो मुगलों से थोड़ी मिलती थी, उनसे और कुछ हिस्सों में बेहतर थी, हाँ उसको उतनी पहचान नहीं मिली। वैसे ही हम जानेंगे कि इन पहाड़ी जगहों पे जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में और हिमाचल में जो लघु चित्रकला की शैली उभरी वो 17वीं से लेकर के 19वीं शताब्दी के बीच में उभरी। और ये किन जगहों पे उभरी, ये आप देखेंगे कि इन पहाड़ों में कुछ राज्य थे और वो राज्य कौन कौन से हैं? हाँ, सालू शुक्ला नाइट 10 पीएम पर एक क्लास है, वो Unacademy पे है, Unacademy पे, and that class is about, हम आपको बिल्कुल ही अच्छी तरह से प्रागैतिहासिक काल के बारे में बताएंगे, तो प्लीज आप लोग उसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा।
दीप्ति मिश्रा, ये आपके लिए भी है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे हम जम्मू टू अल्मोड़ा, ठीक है, अल्मोड़ा आप समझ सकते हैं। तो हम इन्हीं जगहों की बात करेंगे। तो देखिए वेरियस हमने हमने देखा कि इन जगहों में, इन पहाड़ों में बहुत सारे ऐसे रजवाड़े थे, रजवाड़े थे जो कि मतलब छोटी छोटी रियासतें थीं। बसोली की रियासत थी, मनकोट की रियासत थी, नूरपुर की रियासत थी, चंबा की रियासत थी, कांगेर कांगड़ा की रियासत थी, गुलेर, मंडी, गढ़वाल, ये सभी रियासतें थीं जहां पे जो भी लोकल राजा रहे होंगे उन्होंने अपने शैली में लघु चित्रकला को मतलब काफी प्रोत्साहन दिया, उनको संरक्षण दिया और उनको बनवाया। हाँ बिल्कुल ही मैं लिंक शेयर कर दूंगा, लिंक शेयर कर दूंगा मैं अभी, ठीक है। तो उन्होंने उसको बनवाया। अब जब उन्होंने इन चीज को बनवाया इन रियासतों के राजाओं ने, तो हम देखेंगे कि ये वैसी रियासतें थीं जो कभी मुगलों के कंट्रोल में थीं। अब देखिए, मैंने आपको, मैं काफी जब स्थापत्य कला बढ़ा रहा था तभी मैंने बताया था, पेंटिंग में भी मैंने बताया, डांस में भी मैंने थोड़ा सा बताया था कि आप you cannot change your neighbours, चाहे आपको पसंद हो या न पसंद हो, उसके स्वभाव का, उसके खान पान के तरीकों का, उसके पेंटिंग का, उसके घर बनाने के तरीकों का प्रभाव आपकी शैली पे पड़ेगा या आपका प्रभाव उसकी शैली पे पड़ेगा। तो देखिए, चूंकि ये जगहें, ये छोटी छोटी रियासतें जो थी वो मुगलों की ही कंट्रोल में थी, बाद में कुछ कुछ अलग हो गई थी। तो यहां पे अपनी लघु चित्रकला की शैली तो उभरी, लेकिन उसमें प्रभाव चूंकि मुगलों के कंट्रोल में, नियंत्रण में ये रही थी, इसलिए उस पर प्रभाव हमको मुगल शैली की लघु चित्रकला का भी देखने को मिलता है। हाँ सर का टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, बिल्कुल। हाँ लिंक लिंक ऑलरेडी है, मैंने वहां पे ऑलरेडी अपने टेलीग्राम पे डाल दिया है। और आज अगर किसी ने देखा होगा तो ये जो क्लास मैं अभी ले रहा हूं उसकी पीडीएफ मैंने ऑलरेडी पहले ही आप लोगों को शेयर कर दी है कि आप एक बार इससे होकर जाएं, ताकि जब मैं पढ़ाऊं तो आप इस थोड़ा सा कोई चीज नई ना लगे, मैं आपको बेहतर समझा पाऊं, इसलिए मैंने आपको एडवांस में भेज दिया है, ठीक है। अब जो है वहां पे मैं Unacademy पे जो क्लास है उसका लिंक ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं। देखिए अब हम देखेंगे कि ये जगह मुगलों के कंट्रोल में थी, तो इसलिए मुगल चित्रकला की शैली का प्रभाव तो इन पे देखने को ही पड़ेगा। वैसे ही जैसे हम देखते हैं कि मुगल चित्रकला की शैली का प्रभाव हमको जो राजस्थानी या राजपूती जो पेंटिंग थी लघु चित्रकला की उस पर देखने को मिलता था, वैसे ही हमको यहां पर भी देखने को मिलता है। लेकिन साथ ही और एक खास बात थी, जैसे आप देखेंगे कि मुगलों की शैली का प्रभाव राजपूतों पर देखने को मिलता है, वैसे ही इन पहाड़ी शैलियों में राजपूत शैली का भी प्रभाव देखने को मिलता है। कारण, कारण एनीवन, इसका कारण कौन कौन बताएगा?
इसका कारण यह है कि चाहे बासोली हो, मनकोट हो, नूरपुर हो, चंबा हो, कांगेर हो, गुल, गुलेर हो, मंडी हो, गढ़वाल हो, इनमें से अधिकतर, अगर सभी नहीं तो इनमें से अधिकतर राजपूत ही थे और वो अपने आप को मानते थे कि वो मतलब कभी राजस्थान से संबंध रखते होंगे। अब देखिए पूरे भारत में चाहे जहां के भी राजपूत हों, कुछ एक तो उस जगह के मतलब रहने ही वाले हैं। अब जैसे मैं बिहार का हूं और हो सकता है कि बाई कास्ट मैं भी राजपूत हूं, और लेकिन मेरे पुरखे जो होंगे उनका कहीं ना कहीं लिंकेज जो है वो ऑलरेडी राजस्थान से है। तो इस तरह से अगर आप पहाड़ी शैली की रियासतों की बात कर रहे हैं तो पहाड़ी शैली की रियासतों को अगर आप देखें तो इन पे मुगलों का प्रभाव पड़ेगा क्योंकि मुगलों के कंट्रोल में थे, लेकिन साथ ही राजस्थानी शैली का भी प्रभाव इसमें देखने को मिल आपको मिल जाएगा। हाँ ओके, इससे पहले पेंटिंग पर और एक क्लास हो चुकी है। नितासा पांडा, इससे पहले पेंटिंग पर चार क्लासेस हो चुकी हैं और वो चारों का लिंक जो है ना ऑलरेडी उस टेलीग्राम ग्रुप में है। मैं यहाँ पे एक बार आपको फिर से टेलीग्राम यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे सारे लिंक्स आपको मिलेंगे, सारे पीडीएफ अब से मैं देना शुरू कर दिया हूं। तो मैंने बताया कि पहाड़ी शैली पर मुगलों का प्रभाव और राजपूत शैली दोनों का ही प्रभाव देखने को मिलता है। अब हम देखेंगे कि इन पहाड़ी शैली की लघु चित्रकलाओं में मुख्य जो थीम होते थे, जो थीम होते थे, किस विषय वस्तु पे ये लघु चित्रकलाएं बनती थी। तो इन पहाड़ी शैलियों में चूंकि मैंने बताया कि अधिकतर हिंदू जो थे राजा थे, जो भी मैंने यहां पे आपको दिखाया, बसोली, मानकोट, नूरपुर, चंबा, कांगड़ा, गुलेर, मंडी, गढ़वाल, इसमें से अधिकतर हिंदू थे और राजपूत थे, इसलिए आपको इनकी जो विषय वस्तु भी मिलेगी वो किस चीज पे आधारित मिलेगी, मतलब या तो भगवान पे, फिर से वो चीजें रिलीजियस होने लगी, लॉर्ड कृष्ण के ऊपर, लॉर्ड राम के ऊपर, उसके अलावा प्रेम के ऊपर, या फिर जो हमारे महाकाव्यों में कुछ घटनाएं हैं उनके ऊपर चित्रकारी। तो ये सारी चीजें हमको देखने को इस पहाड़ी शैली की लघु चित्रकला में मिलती है। अब इस शैली में दो काफी मशहूर पेंटर थे, अगर आपसे पूछा जाए, नोट कीजिएगा, उनका नाम था नैनसुख और मनकू। ये दो महान चित्रकार माने जाते हैं हमारे पहाड़ी शैली के। ओके, आगे बढ़ते हुए हम देखेंगे इसमें इन पहाड़ी शैलियों के बारे में तो हमने एक नटशेल में जान लिया। आ, मंडी बता दो आप। ओके, आ, मंडी, मंडी क्या पूछ रही हैं? प्लीज शालू शुक्ला क्लियर लिखिए तो मैं आपको बताऊंगा कि ये मंडी है क्या। मंडी अगर आप रियासत के बारे में पूछ रही हैं क्या, जो मैं अभी यहां पे पीछे दिखा रहा था, नूरपुर, चंबा, गुलेर, आ, मंडी, ये मंडी भी जो है, ये मंडी जो है आप चेक कीजिए, मंडी भी जो है ये हमारे पहाड़ों में ही एक रियासत थी।
हाँ, वार्दिता संसार चंद भी हैं। हम उनके बारे में विशेष तरीके से देखेंगे जब हम इन जगहों के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो मंडी भी जो थी, मंडी कहाँ पे है देखिए, ओनली एकेडमी में क्लास लेने वाले टेलीग्राम में ज्वाइन हो सकते हैं। नहीं नहीं, इट्स नॉट रिक्वायर्ड। कोई भी जिसको मन करे वो आराम से यहाँ पे टेलीग्राम ज्वाइन कर सकता है, एनीवन। अब देखते हैं हम बसोली स्कूल। बसोली स्कूल के बारे में देखिए, this is the earliest centre of the painting under the Pahari school. अब मैंने आपको बताया राजपूत रियासतें थी, उसमें एक बसोली जगह है, और ये बसोली जगह है, बसोली की लघु चित्रकला की शैली बिल्कुल ही अलग थी। और ये आज के जो जम्मू एंड कश्मीर है, union territory of Jammu and Kashmir, वहां पे उधमपुर के पहले, उधमपुर के पहले जम्मू से जब 60 किलोमीटर आगे जाते हैं आप, okay, Telegram ID, Telegram ID बस आप सर्च कर लीजिए, यहां पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, ठीक है। एक मिनट मैं आपको टेलीग्राम आईडी दिखाई देता हूं, ठीक है। टेलीग्राम आईडी है हमारी, ये रही टेलीग्राम आईडी, फटाफट नोट कर लो। This is my Telegram ID, S T T P T dot M E जो भी है, Unacademy underscore Yashwant underscore Singh, ठीक है। अब हम अगर नोट हो गया तो हम आगे चलते हैं। ओके, नहीं मिल रहा, one minute guys, I will share that. अगर यहाँ पे आपके यहाँ पे जस्ट वेट, आप लोग वेट कीजिए, मैं अभी आपको टेलीग्राम आईडी शेयर करता हूँ। ये अगर हम ओके, आप लोग इसको ये कर लीजिए। अगर उसके बाद भी किसी को मतलब यहाँ पे डाउट हो रहा है कि सर नहीं मिल रहा, देन यू कैन, जैसे यहाँ पे आकांक्षा या कोई भी लोग पूछ रहे थे कि वो नहीं है, तो अपने जो भी डाउट्स उनको इस पे मैं पीडीएफ पे दे दूंगा, आप लोग बिल्कुल ही इसको देख लें। निताशा पांडा या फिर प्रणव, राजा बाबू, इस इस पे आप डाल दीजिए, मैं पर्सनली आपको शेयर कर दूंगा। इस पे आप जो भी अपना अपने बारे में बता दीजिए कि आप ये हैं, मैं इस पे आपको ये आईडी शेयर कर दूंगा। चलिए।
अब हम बात करते हैं कि बसोली कहाँ है। बसोली जो है जब जम्मू से जे जम्मू से आगे जाते हैं और उधमपुर की तरफ जाते हैं, उधमपुर की तरफ, अब जो माता वैष्णो देवी के यहाँ आप में से अगर कुछ लोग गए होंगे तो वो उधमपुर डिस्ट्रिक्ट ही है। इसी जम्मू से आगे जाते हैं लगभग 40 किलोमीटर तो आपको पड़ता है कथुआ, कथुआ डिस्ट्रिक्ट। इसी कथुआ डिस्ट्रिक्ट में ये हमारा बसोली था। बसोली एक छोटी सी रियासत थी, बसोली एक छोटी सी रियासत थी। यहीं पे बसोली शैली की लघु चित्रकला की शैली हमको देखने को मिलती है। कहा जाता है कि राजा कृपाल पाल के संरक्षण में, जो कि खुद ही बहुत ही कला प्रेमी थे, यह शैली विकसित हुई थी। और हम देखेंगे कि इस बसोली शैली की लघु चित्रकला का जो मुख्य विशेषता है क्या, तो वो ये है कि यह बहुत ही समृद्ध है, बोल्ड है, ठीक है, rich, bold, vigorous and unconventional. इससे पहले हमें इस तरह की पेंटिंग देखने को नहीं मिलती है। आप कैसे कह सकते हैं? देखिए ये पेंटिंग मैंने आपके सामने रखी है। इस पेंटिंग में हम ईश्वर को ईश्वरीय चीजों के रूप में, मतलब कभी भी आपने ऐसा देखा है क्या कि भगवान शिव माता पार्वती के साथ बैठ करके चौपड़ खेल रहे होंगे? ठीक है, तो इतना आर्टिस्टिक तरीके से उस समय सोच लेना, ये रियली में खास बात थी और वो विशेषता जो है वो बसोली स्कूल की है। तो आप कह सकते हैं कि रिच है, बोल्ड है, विगरस है। आज के टाइम में अगर इस तरह कोई बना दे तो फिर मतलब काफी सारा मतलब हंगामा <laughs> शुरू हो जाएगा। ओके, फिर हम देखते हैं कि characteristic of paintings under this school include. हम देखते हैं कि इस शैली में जो हम बसोली शैली की बात कर रहे हैं, इसमें पेंटिंग की क्या-क्या विशेषताएं हैं, तो इन विशेषताओं को हम एक-एक करके देखेंगे। सबसे पहली विशेषता यह है कि इसमें बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग कलर, कॉन्ट्रास्टिंग कलर किसको बोलते हैं? मान लीजिए कि आपने दो कलर बिल्कुल अलग-अलग, एक तो होता है मैचिंग मैचिंग पहना है, ऊपर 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 नीचे जैसे भी है, फिर एक है कि भाई रेड पहना है उस पे जो है बड़े-बड़े मतलब येलो के प्रिंट्स बने हुए हैं, तो that is actually contrasting colour, red पे ब्लैक। तो इस तरह से आप देखिए कि इस शैली में हमको बसोली शैली में जो इसकी मुख्य विशेषता है कि बहुत ही कंट्रास्ट कलर का प्रयोग किया गया है। जैसे देखिए रेड का प्रयोग किया गया है यहां पे, ठीक है, बॉर्डर्स भी आपको रेड के मिलते हैं, येलो का बैकग्राउंड मिलता है, ग्रीन कलर मिलता है, देखिए ग्रीन कलर मिलता है, ऑरेंज कलर मिलता है, तो ये सारी चीजें हमको देखने को मिलती हैं। आ, बिल्कुल सेम है ये।
तो अब हम देखेंगे कि स्ट्रॉन्ग एंड यहां पे लिवली फेसेस, और दूसरी और क्या विशेषता है, जो भी इसमें चित्र बने हैं, जिसके भी चित्र बने हैं वहां पे, वहां पे उन व्यक्तियों के आंखों को जैसे कमल की पंखुड़ियों जैसे दिखाया गया है। आपने सुना होगा कि पुराने समय में या फिर जो काफी साहित्यिक विचारधारा के लोग हैं वो साहित्यों में इस बात को लिखते हैं कि कमल नयनी, ठीक है, कमल नयनी का मतलब कि जिसकी आंखें कमल के पंखुड़ियों जैसे हों। राम को भी कमल नयन कहते हैं, कमल नयन कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि भगवान राम जब भगवान शिव की उपासना कर रहे थे रामेश्वरम में लंका जाने के पहले, तो वहां पे क्या हुआ कि एक कमल कम पड़ रहा था, तो एक कमल कम पड़ रहा था तो भगवान राम ने अपना एक आंख निकाल करके, क्योंकि माना जाता है कि उनका आंख कमल के पंखुड़ियों जैसा था, तो उसको भगवान शिव को चढ़ा दिया था, टोटल मिला के 108 पूरे करने के लिए। तो इस तरह से इस बसोली शैली में जो आप देखते हैं, बसोली शैली में जो आप देखते हैं वहां पे विशेषता आपको क्या मिलती है, जो भी चेहरे हैं बहुत ही जीवंत चेहरे हैं और उनके आंखें कमल नयन जैसी हैं। हाँ, मालवा पेंटिंग से बोरोड है। चलिए देखते हैं आगे। Use of beetle wings for showing emeralds in ornament. अब कहीं कहीं एमराल्ड आपने देखा है, जैसे आपने नीलम पहनते हैं, हीरा पहनते हैं, वैसे ही एमराल्ड एक पत्थर का नाम है जिसको हम पन्ना कहते हैं। काफी महंगा आता है, लोग ज्योतिष ज्योतिष से दिखा करके पन्ना पहन लेते हैं, कम से कम बीस पच्चीस हजार से ऊपर का आएगा, ठीक है। तो एमराल्ड को दिखाने के लिए, भाई पेंटिंग में तो हम किसी पत्थर को लगा नहीं सकते, लेकिन एमराल्ड को दिखाने के लिए जो भृंग होते हैं, उड़ने वाले कीड़े, उनके पंखों को वहां पे लगाया जाता था कि मतलब सजाने के लिए कि वो पन्ने की तरह दिखे। उसके अलावा और भी क्या हमको देखने मिलता है, नैरो स्काई, स्काई बहुत ही नैरो है। ये देखिए, ये ऊपर वाला हिस्सा ये स्काई का है, कितना पतला स्काई दिखाया गया है। उसके अलावा और क्या, रेड बॉर्डर, ये पूरी पेंटिंग जो है इसका ये जो बॉर्डर आप देख रहे हैं, ये रेड बॉर्डर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। दूसरा, एक काफी प्रसिद्ध संस्कृत के कवि थे और उन्होंने एक प्रेम कविता लिखी है पंद्रहवीं सेंचुरी में, उनका नाम था भानुदत्त और उस कविता का नाम है रसमंजरी। उस रसमंजरी के ऊपर देवीदास ने, जो कि बसौली शैली के ही चित्रकार थे, 1694 में एक रसमंजरी करके रसमंजरी करके चित्रकारी की थी। ये जो पेंटिंग आप देख रहे हैं भगवान शिव की माता पार्वती की, वो एक लव पोएम जिसका नाम है रसमंजरी, प्रेम कविता है रसमंजरी, उससे ये ली गई है और इसको बनाया देवीदास ने सोलह सौ चौवन में, लेकिन रसमंजरी को लिखा है भानुदत्त ने।
आगे और देखें, another important work is illustration of Jaydev. Jaydev के बारे में हम सभी जानते हैं, उन्होंने गीत गोविंद की रचना की है। तो गीत गोविंद की रचनाओं पर आधारित, और गीत गोविंद की रचना आपको लगभग 12वीं शताब्दी के आसपास मिलती है, तो उस पर आधारित बसौली शैली में गीत गोविंद पर आधारित पेंटिंग हमको देखने मिलती है 1730 में, और उस पेंटर का, चित्रकार का नाम है मनकू। नोट करते जाइएगा। फिर हम देखते हैं गुलेर स्कूल के बारे में। अब देखिए हमने बसौली शैली जान लिया, पहाड़ी शैली है, गुलेर स्कूल क्या है? देखिए गुलेर स्कूल जो अभी गुलेर है वो पंजाब में है, ठीक है, is a town in Punjab and is the birth place of Kangra school of painting. ऐसा माना जाता है कि गुलेर के जो राजा थे, जो भी हरिचंद या जो भी नाम रहा हो, वो कभी कुएं में गिर गए। अब जब कुएं में गिरे तो फिर काफी दिनों तक लोगों ने सोच लिया कि वो मतलब उनका डेथ हो गया, उनके भाई गद्दी पर बैठ गए। कांगड़ा के महाराज थे वो, कांगड़ा अभी हमारा हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। तो ये जो हरिचंद जो साहब थे, हरिचंद साहब, यहाँ गोवर्धन चंद नहीं, हम हरिचंद की बात बोल रहे हैं। तो हरिचंद जो साहब थे वो काफी दिनों के बाद जब कुएं से निकले, कैसे बचे, तो उन्होंने फिर भाई से झगड़ा नहीं किया, वहां से आगे गए और पंजाब में उन्होंने अपना राज्य गुलेर स्थापित कर लिया। उसी गुलेर में ये गुलेर शैली की लघु चित्रकला हमको देखने को मिलती है, और यह जो है बसौली शैली की लघु चित्रकला से पुरानी है। अब हम देखते हैं, a number of portraits of Raja Govardhan Chand of Gurel made in 1750 shows a strong resemblance with the portraits of Raja Balwant Singh of Jasrota, which in turn were executed by Nainshukh. ठीक है, एग्जीक्यूटेड मतलब यहां पे ये मत सोच लेना फांसी चढ़ाना, यहां पे पेंटिंग बनाने को कहा जा रहा है, ठीक है। Painting was executed, painting was completed, ठीक है। तो ये जो आप राजा गोवर्धन चंद जो कि गुलेर के महाराज थे बाद के पीरियड में, उनकी एक बहुत सारी पेंटिंग्स हमको देखने को मिलती है 1750 के टाइम में। आ, विजेंद्र यादव मोस्ट welcome, हाई। तो आ, हमको 1750 में ये देखने को मिलती है, और यह जो है बिल्कुल वैसी ही है जैसे मैंने आपको बताया था बसौली शैली में। बसौली शैली में जो मुख्य कलाकार थे हमारे, उनका नाम यहाँ पे पीछे हमने आपको बताया था क्या क्या था, नैन सिंह, नैनसुख और मणकू। तो नैनसुख और मनकू, तो नैनसुख ने राजा बलवंत सिंह का पोर्ट्रेट बनाया था, ये सामने पेंटिंग बनाई थी। वैसे ही जयनारायण साहू वेलकम, जय हिंद।
मोस्ट वेलकम. ठीक है, तो ठीक वैसे ही पेंटिंग हमको इनकी भी देखने को मिलती है राजा गोवर्धन चंद साहब की। अब इन पेंटिंग्स में जो गुलेर शैली की लघु चित्रकला की हमको चित्र देखने को मिलते हैं वो कैसे हैं, बहुत ही चमकदार मिलेंगे, सॉफ्ट मिलेंगे, कूल मिलेंगे। और क्या है मुख्य जो इनका विशेषता क्या है, बिल्कुल अच्छे से आप उसको कैसे पहचानेंगे, तो बहुत ही प्राकृतिक और लिरिकल तरीके के, मतलब कि आपको उत्कृष्ट बिल्कुल अलग से ये आपको देखने को मिलते हैं। जो भी इन चित्रकारियों में, गुलेर शैली की चित्रकारियों में जो भी महिलाएं हैं उनके चेहरे आपको बहुत ही तरासे हुए देखने को मिलते हैं, छोटे, और उनकी नाक जो है वो काफी मतलब उठी हुई, अपटर्न्ड, ऊपर की तरफ ऐसे नाक उठी हुई, और जो बाल हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से सजाए हुए बाल हमको देखने को मिलते हैं इस गुलेर शैली में। देखिए हम देखते हैं कि गुलेर शैली की जो मुख्य विशेषता थी वो ये थी कि जो गुलेर शैली की चित्रों की जो विषय वस्तु होती थी, थीम होती थी, वो किन चीजों पे आधारित होती थी। अभी अभी तो हमने देखा कि आपने पोर्ट्रेट को ही देखा, अधिकतर पोर्ट्रेट ही हमको देखने को मिलते हैं। मनकू जैसे कि यहाँ पे नैन सुख ने राजा बलवंत सिंह का बनवाया था, वैसे ही मनकू ने राजा गोवर्धन चंद का बनाया। लेकिन पोर्ट्रेट के अलावा जो दूसरी कई एक चित्र हमको देखने को मिलते हैं वो भागवत गीता पर आधारित चित्र हमको देखने को मिलते हैं, गीत गोविंद पे आधारित चित्र देखने को मिलते हैं, बिहारी सतसई, बिहारी भी, बिहारी को हम जानते हैं, बिहारी मतलब एक कवि थे, उनकी, उन्होंने सतसई जो लिखी है उसके ऊपर आधारित चित्र देखने को मिलते हैं। बारहमासा, रागमाला, ये सभी हम जान चुके थे। बारह मासा में क्या दिखाया गया है, बारह मास में जो जनवरी का महीना होता है उसमें उसकी खूबसूरती कैसी होती है उसके बारे में पेंटिंग्स हमको देखने को मिलती है, रागमाला के बारे में पेंटिंग देखने को मिलती है। और ये सारी पेंटिंग्स हमको 1760 से लेके सत्तर, 1770 के बीच की यहाँ पे मिलती हैं। अब देखिए, फिर हमने बताया कि हम पहाड़ी शैलियों की बात कर रहे हैं और पहाड़ों में जो जो रजवाड़े थे उनकी बात कर रहे थे, बहुत सारे थे, मंडी था, बसोली था, गुलेर था, कांगड़ा था। आगे कौन कौन सी हैं हम एक एक करके इनको देखते चलेंगे। अब हम आ गए हैं कांगड़ा। मैंने बोला राजा हरिचंद साहब ने आकर के गुलेर बसा दिया तो कांगड़ा में भाई उनके भाई रह गए। तो जैसे गुलेर शैली की लघु चित्रकला हमको देखने को मिलती है जो कि पहाड़ी शैली की लघु चित्रकला की एक उपशैली है, वैसे ही हमको कांगड़ा में भी देखने को मिलती है। तो जिस तरह से गुलेर शैली है वैसे ही कांगड़ा शैली होगी, क्योंकि अगल बगल थी। आप देखेंगे कि यह जो है पहाड़ी शैली की लघु चित्रकला में तीसरी श्रेणी है।
सबसे शुरुआती दौर हमको बासोली में मिलता है, दूसरा गुलेर में मिलता है, तीसरा हमको कांगड़ा में मिलता है। और हमको एटीन सेंचुरी के 18वीं शताब्दी के चौथे चरण में, मतलब लास्ट वाले फेज में हमको देखने को मिलता है, लास्ट 25 इयर्स जो होंगे उसके, मतलब कि 1700 से लेकर के 1775 के बीच की नहीं, 1775 से लेकर के और 1800 के बीच के हमको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। एसएससी के लिए है क्या? बिल्कुल ही एसएससी में से इसमें से कुछ क्वेश्चन पूछ भी लिए जाएंगे, but it is entirely for UPSC. जो इसका पैटर्न है वो UPSC के हिसाब से है। आप एसएससी के लिए देखना चाहते हैं, यू आर मोस्ट वेलकम, कहीं पे भी आपको ये नुकसान नहीं करेगा, इसमें से क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। देखिए एसएससी के लिए क्वेश्चन देख लो, कांगड़ा शैली को, कांगड़ा शैली को देखो, इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला हुआ है। कांगड़ा शैली की लघु चित्रकला को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग या फिर क्या होता है, भौगोलिक, भौगोलिक संकेत की जो स्पेशल जो भी टैग है वो मिला गया है। किसी भी जगह किसी भी चीज को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिलने का मतलब क्या है या जीआई टैग मिलने का क्या है कि वैसी चीज कोई दूसरा उस नाम से नहीं बेच सकता है। ठीक है, जैसे गोरखपुर को, गोरखपुर को क्या मिला है, टेराकोटा में जीआई टैग मिला है। अब टेराकोटा क्या होता है भाई, आपने मिट्टी को थापा, थाप करके कुम्हार के चाक पे बर्तन बना दिए तो वो तो पॉटरी हो गई। अब उसी मिट्टी से अगर आपने और कुछ बर्तन के अलावा बना लिया, जैसे खिलौना बना लिया, छोटा सा हाथी बना लिया, कोई और बना लिया, तो वो सारी की सारी टेराकोटा हुई। ईंट बना ली घर के लिए तो वो भी टेराकोटा हो गई, उसको पका लिया तो। तो ये तो हर एक जगह पे बनेगी, लेकिन जीआई टैग टेराकोटा में गोरखपुर को ही मिला हुआ है, तो कोई इसको नहीं कह सकता कि हमारे यहाँ का टेराकोटा प्रसिद्ध है, वो हमारे गोरखपुर को ही यहाँ पे मिला हुआ है। तो इस तरह से कांगड़ा शैली की जो लघु चित्रकला है उसको जीआई टैग मिला हुआ है। जो अभी एसएससी के लिए कौन पूछ रहा था वो आप नोट कर लो। हम कह सकते हैं कि यह गुलेर शैली की लघु चित्रकला का ही एक हिस्सा है, उसी का ऑफशूट है। ऑफशूट किसको बोलते हैं? कोई प्लांट होता है ना, उसका एक हिस्सा ऐसे जमीन से निकल करके और दूसरे साइड में चला जाता है। आपको लगता है दूसरा पेड़ होगा, लेकिन जड़ें खोदेंगे तो आपको मुख्य प्लांट की तरफ ही ले जाएंगी। तो कांगड़ा शैली जो है वो गुलेर शैली का ही बाद का एक हिस्सा है। अब देखिए, ये जो कांगड़ा शैली में हम पेंटिंग्स को देखते हैं, इनको विशेषतः कांगड़ा शैली के नाम से ही इनको बनाया जाता था। यहां पे हमको पोर्ट्रेट मिलता है किसका? राजा संसार चंद ऑफ कांगड़ा का। देखिए, मैंने बताया कि गुलेर शैली में भी आपको जो राजा मिलते थे वो क्या करते थे, अपना पोर्ट्रेट बनवा लेते थे। भाई हाथ में तलवार ले लिया, एकदम चेहरा ऐसे करके, बड़ी बड़ी मूछें करके अपना पोर्ट्रेट बनवा लिया। आपने देखा होगा ऐसा होता है, ठीक है। तो वैसे ही कांगड़ा शैली में ये चीजें जारी रही। वहां पे भी जो राजा थे, राजा संसार चंद, उन्होंने भी अपना पोर्ट्रेट बनवाया। उसके अलावा हम इस, इसमें और किस चीज की विशेषता देखने को मिलती है?
इसमें जो भी चीजें हैं, इसमें अगर कहीं लैंडस्केप को दिखाया गया है, लैंडस्केप क्या होता है, किसी भौगोलिक परिदृश्य को दिखाया गया है। मतलब जैसे आप देखेंगे, मैं अगर नॉर्मल बोलता हूं कि आप एक पेंटिंग बना लो, अब वो पेंटिंग अगर आप में से किसी को बहुत अच्छी नहीं बनानी आती, फिर भी आप में से लोग कुछ पता है क्या चीज बना देंगे। एक बनाएंगे कि भाई पहाड़ है, पीछे से सूरज निकल रहा है, काफी कॉमन सी चीज है। वहां से एक नदी ऐसे निकल रही है और यहाँ पे एक घर है या दो तीन घर हैं, उसके बगल में पेड़ है, नीचे घास लगी है, ऊपर चिड़िया उड़ रही है। तो ये जो पूरा हिस्सा हो गया इस तरह का, उसको हम कहते हैं कि लैंडस्केप, लैंडस्केप कहते हैं या फिर हम उसको परिदृश्य कहते हैं। तो जब भी हम इन परिदृश्यों को देखेंगे तो इनको हमेशा ग्रीन शेड में बनाया जाता था कांगड़ा शैली में। जहां पे भी डाउट हो प्लीज आस्क विजेंद्र यादव। अब हम देखते हैं कि इसमें जो फीमेल्स हैं कांगड़ा शैली में, जो भी महिलाओं के चित्र आपको देखने को मिलते हैं, उनमें आप पाएंगे कि उनकी नाक जो है वो बिल्कुल ही उनके सिर के मतलब सीध में होगी और लंबी होगी, और आंखें जो होंगी वो छोटी होंगी, पतली होंगी, चिन्ह बाहर निकला होगा, मतलब काफी शार्प चिन्ह होगा, और उनके बालों को ऐसे फ्लैट मास के रूप में, मैंने बताया था बासौली शैली में जो चित्र बनते थे उसमें महिलाओं के बालों को काफी सटीकता से बिल्कुल माइन्यूटली सजाया जाता था, लेकिन इसमें बालों को एक साथ रख दिया जाता था, ठीक है। और जो प्रमुख रंगों का इस्तेमाल होता था कांगड़ा शैली में, वो मुख्यतः वनस्पतियों से प्राप्त रंग होते थे या फिर हमारे खनिजों से प्राप्त रंग होते थे। खनिजों से प्राप्त रंग कैसे होंगे, हमने कई सारे रंगों का नाम बताया था, जैसे स्टीएटाइट बताया था या कई दूसरे भी होते हैं। उनको क्या है, आप पीट आप पीस लीजिए, नॉर्मल मिट्टी को आप पका लीजिए और पकाने के बाद से उसके बाद फिर उसको पीस दो तो टेराकोटा कलर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो टेराकोटा कलर ये हो गया, टेराकोटा। उसके बाद हमने खूब अच्छी तरह से पढ़ा था कि भाई मिनरल से निकलने वाला एक ओकर होता है जिसको कि गेरू रंग बोलते हैं, ठीक है। वेजिटेबल कलर्स में अगर किसी दूसरे चीज से हमको मान लीजिए कि गुलाब के अर्क को निकाला और उससे हमने रेड कलर या पिंक कलर ले लिया, तो वो वनस्पतियों से प्राप्त कलर हो गया, ठीक है। अब आगे चलते हैं, तो इसमें हम देखते हैं कांगड़ा शैली में क्या होता है, जो भी रंगों का इस्तेमाल किया जाता था वो तो या तो वनस्पतियों से प्राप्त होते थे या फिर हमारे खनिजों से निकाले हुए होते थे, खनिज वाले रंग होते थे।
जो मुख्य विषय वस्तु होती थी कांगड़ा शैली की, वो हमें क्या देखने को मिलती है, राधा और कृष्ण के बीच का प्रेम। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो कृष्ण है और यहीं पे राधा होंगी और यहाँ पे गोपियां हैं और ये जो भी मित्रगण हैं, गायें हैं, बछड़े हैं, ये सारी चीजें। यहाँ पे छोटे पक्षी भी आपको देखने को मिल रहे हैं और पीछे जो आसमान है उसको भी, मतलब सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं। मतलब कि लव सेंटिमेंट आपको देखने को मिलता है, प्रेम के ऊपर ज्यादा है। हाँ सालू शुक्ला, ओकर, ओकर जो है, जो हम मिनरल की बात कर रहे थे, गेरू। अब आप में से गेरू कई बार मैं बता चुका हूं, गेरुआ रंग कौन सा है, जो भी साधु लोग जिन जिस रंग को धारण करते हैं वो गेरुआ रंग होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि इसमें और विषय वस्तु, मतलब कि कांगड़ा शैली में जो मुख्य विषय वस्तु होती थी वो श्रृंगार होती थी। श्रृंगार का मतलब कि प्रेम, ठीक है, प्रेम, और विशेषतः राधा कृष्ण के प्रेम को वहां पे दिखाया जाता था। उसके अलावा हमको और क्या-क्या चीजें मिलती हैं, हमको जो भक्ति पंथ था, भक्ति कल्ट, वो भी उसका प्रभाव हमको इस शैली पे विशेषता देखने को मिलता है। इसके अलावा गीत गोविंद, गीत गोविंद हम कई बार आपको बता चुके हैं, गीत गोविंद जयदेव ने लिखी है। ये कब, ट्वेल्थ सेंचुरी एडी के आसपास गीत गोविंद लिखी गई है। भागवत पुराण आप सभी जानते हैं। दूसरे कई सारे जो प्रेम महाकाव्य हैं उनसे भी इंस्पायर होकर के जो भी चित्र बनते थे, मतलब विशेषता प्रेम से संबंधित, भक्ति यानी कि कृष्ण या किसी दूसरे देवता से संबंधित। अगर मैं भक्ति के वाले समय की बात करूं तो मुख्यतः कौन-कौन से लोग आते हैं उसमें, गुरु नानक आते हैं भक्ति पीरियड के, ठीक है, गुरु नानक आते हैं, मीरा मीराबाई आती हैं, उसके अलावा हमारे चैतन्य महाप्रभु आते हैं, कई सारे लोग हैं, ठीक है। तो वो हो गया हमारा भक्ति कल्ट। तो जो विशेषता थीम हमको देखने को मिलती है वो ये मिलती है। सालू शुक्ला, हाँ बिल्कुल, सेंट लोग जो कलर इस्तेमाल करते हैं, साधु लोग, उसको हम कहते हैं गेरू, ओकर। अब देखिए, now I am coming to the Deccan school of paintings. What is this Deccan school of painting? अभी अभी बहुत ही अच्छा जवाब यहाँ पे हमारे प्रणव ने लिखा था। प्रणव, वन मिनट, प्रणव ने लिखा था कि भाई नर्मदा से पहले और कहाँ के बीच में, विंध्य पहाड़ों, विंध्य पर्वत के बाद और नर्मदा के बीच के जगह को दक्कन कहते हैं। लेकिन हमारा यहाँ पे दक्कन के हिस्से को जानना मुख्य मकसद नहीं है। हमारा मुख्य मकसद क्या है, हमें मुख्यतः ये जानना है कि ये दक्कन शैली की जो चित्रकला है वो किन-किन जगहों पे उभरी, ठीक है। तो उन जगहों पे अब देखिए, जिस समय हमारे भारत में दूसरे जो आप पाएंगे कि सल्तनत चल रहे थे, मतलब कि हम ग्यारह सौ बानवे से लेकर के जब मोहम्मद गोरी भारत पे आक्रमण करता है और जीत जाता है पृथ्वीराज चौहान से, उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे यहाँ पे इस्लामिक लोगों का कई सारे लोग अलग-अलग टाइम पे शासन को प्राप्त करते हैं। आ, हमारे गोरी के बाद से इल्तुतमिश कुछ दिन के लिए बनता है, ठीक है, उसके पहले कुतुबुद्दीन के हाथ में होता है, फिर इल्तुतमिश के बाद उसकी बेटी गद्दी पे बैठती है, उसके बाद से तुर्क चहलगामी लगभग बारह सौ पैंसठ तक चलाती है, फिर जो है हमारा बलबन शासन को हाथ में ले लेता है, फिर बारह सौ नब्बे के आसपास बलबन की भी मृत्यु हो जाती है, उसके बाद से कौन आ जाते हैं, खिलजी आ जाते हैं, ठीक है। तो खिलजियों के बाद से फिर कौन से आते हैं, हमारे तुगलक आ जाते हैं। तुगलकों के बाद फिर कौन आते हैं, तुगलकों के बाद हमारे आ, कुछ बीच वाले हिस्से में हमको देखने को मिलते हैं सैयद, ठीक है, और सैयदों के बाद हमको इब्राहिम मतलब लोधी मिलते हैं, और लोधियों के बाद हमें मुगल मिलते हैं। अब तो ग्यारह सौ बानवे और हम यहाँ से मुगल जब आते हैं लगभग पंद्रह सौ छब्बीस में आते हैं। जब पंद्रह सौ छब्बीस में मुगल यहाँ पे आ रहे होते हैं उस समय हमारे दक्कन में, ध्यान दीजिएगा दक्कन में, हाँ बिल्कुल, लेकिन आ, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, लेकिन हमारा देखिए हम यहाँ पे दक्कन किस जगह को कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जिस समय पंद्रह सौ छब्बीस में इब्राहिम लोदी बाबर से हार जाता है उस समय ये दक्कन यानी कि आपके विंध्य माउंटेन से नर्मदा वाले जगह के बीच में एक दक्कन वाले हिस्से में एक बहमनी साम्राज्य होता है। आई आई होप कि सभी लोग जानते होंगे, इंग्लिश में भी मैं लिखता हूं बहमनी, बहमनी साम्राज्य होता है। और ये बहमनी साम्राज्य पंद्रह सौ बीस में, फिफ्टीन ट्वेंटी में क्या होता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है, डिक्लाइन हो जाता है, टूटता है। तो जब ये टूटता है तो इसी साम्राज्य के अंदर छोटे-छोटे जो भी इनके सेनापति या फिर जो भी पावरफुल लोग होते हैं, इस बहमनी साम्राज्य वाले हिस्से को बांट लेते हैं। और वो हिस्से किन-किन जगहों पे बढ़ जाते हैं, वो हिस्से बढ़ते हैं बीजापुर में, गोलकुंडा में, अहमदनगर में, बिदर में और बरार में। I hope कि सभी लोग समझ गए कि अगर हम, हाँ, Bahmani, Bahri Prajapati, I am saying Bahmani, B A H M A N I. Actually मेरी इंग्लिश की राइटिंग जो है ना, मैं थोड़ा ज़्यादा ही कर्सिव लिख देता हूँ।
ठीक है, इसलिए आपको वो वैसे थोड़ा लग रहा होगा। बहमनी साम्राज्य था जो कि 1520 में खत्म हो जाता है। ये जो अभी प्रणव साहब ने बताया, बिंद माउंटेन से लेकर के नर्मदा वाले हिस्से में था और वहां पे बहमनी साम्राज्य था। जब वो टूटता है तो टूटने के बाद से तीन और दो पांच, पांच छोटे छोटे रियासतों में, रजवाड़ों में टूटता है और ये सारी की सारी हमारी मुस्लिम रियासतें ही होती हैं। वो रियासतें हैं बीजापुर की, गोलकुंडा की, अहमदनगर की, बिदर की एंड बरार की। गाइस से कि आप लोग इस बात को समझ चुके हैं। हम देखेंगे कि इन्हीं जगहों पे हमारी दक्कन शैली की लघु चित्रकला उभर के सामने आती है। अब चूंकि बाद में काफी लेट पीरियड में इनके ऊपर ये आपस में भी लड़ते हैं, ये लोग बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर, बिदर, बरार, ये सारे के सारे जो होते हैं मुस्लिम ही होते हैं, लेकिन ये लोग आपस में भी लड़ रहे होते हैं। और जब ये आपस में लड़ रहे होते हैं उसका फायदा क्या होता है कि कभी एक दूसरे को जीत लेता है या दो मिलकर के तीसरे पे अटैक, ये अटैक कर देते हैं। तो इस तरह करते करते ये आपस में लड़ते रहते हैं और उसके बाद मुगल जो होते हैं इनको इस इनमें से कुछ जगहों को अपने कब्जों में, अपने कब्जे में ले लेते हैं। तो जब मुगलों ने इनको अपने कब्जे में ले लिया तो फिर क्या प्रभाव आया? जब भी आप किसी के संपर्क में आएंगे, चाहे जबरदस्ती से आओ या फिर प्रेम से आओ, प्रभाव तो उसका पड़ेगा ही। तो मुगलों का प्रभाव, चूंकि ये मुगलों के कंट्रोल में बाद में आ जाते हैं, हम तो जानते हैं कि भाई औरंगाबाद बाद में बन गया था, तो इसमें से दो रियासतों को मिला करके औरंगाबाद जो बन गया था, औरंगजेब वहां तक पहुंच गया था, राइट। तो जब मुगलों का प्रभाव हमको इनके ऊपर देखने को मिलेगा, ठीक है प्रजापति बहुत अच्छी बात है, आप लोग समझ गए। तो मुगलों का प्रभाव देखने को मिलेगा तो वो प्रभाव हमको इनकी पेंटिंग पे भी देखने को मिलेगा। अब चलिए देखते हैं क्या-क्या प्रभाव। देखिए इनमें जो हमको प्रभाव देखने को मिलते हैं दक्कन शैली में, वो मुख्यतः आप पाएंगे कि टर्की, पर्शिया और ईरान। टर्की आज आप भी, आज भी टर्की है, उस समय तुर्कों का शासन हुआ ये करता था वहां पे। कभी टर्की के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूं before we go any further. देखिए रोम साम्राज्य था, रोम, रोम के बारे में सभी जानते हैं। ये जो रोम बहुत बड़ा साम्राज्य था और उन्हो, उन्होंने बहुत बल, मतलब ये धीरे धीरे एशिया वाले कुछ हिस्सों तक वो लगने लगे थे। और रोम कौन सा था? जो आज का इटली है ना, इटली, वही रोम था।
ये ही जो रोम है ये लगभग 476 एडी के आसपास, या मतलब एग्जैक्ट मैं आपको टाइम नहीं, टेंटेटिव टाइम बता रहा हूं, तो don't be very much hard की मान लीजिए कि सर 476 ही है, ठीक है। तो लगभग इसी पीरियड के आसपास, या आप 450 मान लो, 450 एडी के आसपास यह जो रोम साम्राज्य है ये डिसइंटीग्रेट होता है, टूटता है। तो रोम साम्राज्य उस समय दो हिस्सों में बटा था, एक वेस्टर्न और एक ईस्टर्न। ईस्टर्न तो जो ईस्टर्न हिस्सा था उसको हम क्या बोलते थे, कॉन्टेस्टाइन पोल कहते थे, कॉन्टेस्टाइन पोल, ठीक है। और वो रोमन साम्राज्य का पूर्वी हिस्सा था। बाद में तुर्कों ने उसके ऊपर अटैक किया और तुर्कों ने उसको अपने कब्जे में ले लिया, और तब से लेकर के वही कंटेस्टाइन पोल जो है बाद में आज का इस्तानबुल हो गया है। गाइस you understood? Girls आप लोग बताइए, आप लोग इस बात को समझ गए? ठीक है। जो रोमन का कंटेस्टाइन पोल था वो इस्तानबुल हो गया, और वो जो टर्की थी, जो कभी मतलब ईसाइयों की या फिर रोमन कैथोलिक जो चर्च हुआ करता था या फिर मतलब रोमन साम्राज्य का पूर्वी हिस्सा होता था, वो यहां पे तुर्कों का मुख्य डेरा हो गया। ठीक है, मैं बिल्कुल ही क्लियर लिखूंगा। सालू शुक्ला सॉरी। ओके, अब हम देखते हैं तो जो दक्कन शैली की चित्रकलाएं हैं उनमें हमको टर्की, जो अभी मैंने तुर्की बताया, पर्शिया, पर्शिया एंड ईरान, ये पर्शिया और ईरान फारस कहते थे, फारस और ईरान दोनों एक ही जगह हैं। उस समय हो सकता है वो अलग रही होंगी, लेकिन तब भी वो एक ही थी। तो उस पे हमें फारस, ईरान तथा टर्की, जो भी उनकी बिलीफ रही होगी, उनके धर्म में जो भी माना जाता होगा, उसकी छाप हमको यहां पर देखने को मिलती है। Amit Kumar good evening, Preeti Maurya okay, चलिए बहुत अच्छी बात है, आप लोग समझ गए। तो यहां पे हमको विशेषता क्या देखने को चीजें मिलती हैं, हमको देखने को मिलती हैं राजाओं के पोर्ट्रेट्स। राजा साहब खड़े हैं, तलवार लिया है, बड़ी मूछें हैं और एकदम ऐसे करके अपना फोटो खिंचवाया, फोटो बनवाया, तो वो हो गया portrait. Literary works, literary work जैसे मैंने बताया गीत गोविंद या फिर जो भी रहा, चूंकि गीत गोविंद तो मैं इसका नाम दे रहा हूं जो मतलब हिंदू हिंदुओं से संबंधित था, जयदेव द्वारा लिखा 12वीं शताब्दी में। तो इस तरह के जो भी लिटरेरी वर्क्स थे उनके ऊपर, उन पर आधारित चित्र।
उसके अलावा कंपोजिट एनिमल्स, कंपोजिट एनिमल्स कहने का मतलब क्या है? Large animal made up of many smaller images of other animals. कभी कभी आप देखते हैं किसी कैलेंडर में आपको दिख जाएगा, एक गौ माता है, उन गौ माता के शरीर में कहीं शेर दिख रहा है और कहीं पे आपको चीता दिख रहा है, कहीं बकरी दिख रही है, कहीं हिरन दिख रहा है। आप लोगों ने इस तरह की पेंटिंग दिखी देखी होगी, तो आप सोच रहे होंगे कि ये क्या दिखाना चाहता है, बट ये पेंटिंग आज की सोच नहीं है, ये दक्कन शैली की लघु चित्रकला की जो हम बात कर रहे हैं। अमित कुमार, हाँ, इटली का एंशिएंट नाम रोम ही था, और आज भी इटली की राजधानी कहाँ है? रोम ही है। बिल्कुल निताशा पांडा। तो अमित कुमार, मेरी क्लास डेली सेवन पीएम से होती है, सात बजे से लेकर लगभग नौ बजे तक, सेवन टू नाइन पीएम मेरी क्लास होती है। और ठीक Unacademy पे मेरी क्लास डेली जो होगी वो रात को दस बजे होगी। आज भी रात को दस बजे है, जहां पे हम एंशिएंट हिस्ट्री की सेकंड क्लास लेने वाले हैं। दीप्ति मिश्रा छोटी, ओके। तो आप देखिए, तो यहां पे शासकों के चित्र हमको देखने को मिलते हैं, साहित्यिक कार्य मतलब कि पुराने साहित्यों पे आधारित जो चित्र देखने को मिलते हैं। अमित भाई सेवन टू नाइन, बिल्कुल ठीक है। तो और हमने देखा कि कई सारे कैलेंडर में हमने देखा था कि गौ माता के अंदर कई सारे दूसरे जानवर दिखाई दे रहे हैं। वैसे ही गौ माता तो नहीं, लेकिन हो सकता है किसी दूसरे बड़े जानवर के अंदर कई सारे छोटे जानवरों को मिला करके इस शैली में पेंट किया जाता था, दक्कन शैली में। प्रवीण मशी, ओके वेलकम, हाय। हाँ सत्यम, मैं डांसिंग क्लास का पीडीएफ एक्चुअली ना उसके हिंदी वाले हिस्से में, इंग्लिश वाले बिल्कुल ठीक है, हिंदी वाले हिस्से में बिल्कुल ही मतलब बहुत ज्यादा गड़बड़ी है। मैंने ऑलमोस्ट आधे से ज्यादा उसको प्रूफ रीड कर लिया है, बट सून मैं जैसे ही थोड़ा सा भी आपको डाउट ना हो हिंदी में, तो जैसे ही मैं पूरा प्रूफ रीड करूंगा उसको बिल्कुल ही दे दूंगा आपका। जब मैं डांसिंग के ऊपर क्वेश्चन लाऊंगा उससे पहले आपको दूंगा हंड्रेड परसेंट, मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए। प्रवीण मशी हाय, वेलकम. अब हम देखते हैं कि इस दक्कन शैली में जो मैं बताया था कि बहमनी साम्राज्य के टूटने के बाद पांच राज्य बने थे, पांच छोटी छोटी रियासतें बनी थी, वहां पे जो पेंटिंग की शैली उभरी उसको दक्कनी शैली कहते हैं, और सोलहवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी के बीच में ये उभरी थी। ठीक है, अब इसमें मुख्यतः किस किन रंगों का प्रयोग होता था? So the colours were red, orange, gold and white. कब तक मिल जाएंगे? मैं कोशिश करूंगा। ओके, हाँ, मैं मैं कोशिश करूंगा कि आपको या तो कल दे दूं या फिर परसों परसों मॉर्निंग तक पक्का दे दूंगा मैं हंड्रेड परसेंट। मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूं कि हिंदी वालों को कोई गड़बड़ मतलब उसमें डाउट ना लगे कि भाई ये क्या लिख दिया, तो इसलिए बिल्कुल आपको समझने वाली भाषा में उसको मैं अच्छे से ट्रांसलेट कर रहा हूं।
अब देखिए, तो कलर यूज होते थे red, orange, gold and white. हम देखेंगे कि जो भी फीमेल्स हमको देखने को मिलती हैं उनके बहुत ही सेंसुअस फिगर देखने को मिलते हैं, beautiful faces, large eyes and broad foreheads. अब सेंसुअस फिगर का मतलब क्या समझते हैं आप? सेंसुअस का मतलब होता है कामुक। अब इसको आ, मतलब अगर सही शब्दों में कहें तो सेंसुअस जो युवतियों के चेहरे आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे, इसका मतलब ये हुआ कि देखते ही आपको लगे कि भाई प्यार हो गया। तो उस तरह के सेंसुअस फिगर दक्कनी शैली में हमको देखने को मिलते हैं। उनके चेहरे खूबसूरत हैं, आंखें बड़ी हैं और जो ललाट हैं, फोरहेड हैं, वो चौड़े देखने को मिलते हैं। उसके अलावा हम ये भी पाएंगे कि जो भी पेंटिंग्स बनी हैं उनमें बहुत ही सिमिट्री है। सिमिट्री कहने का मतलब है कि अब देखिए, अगर इसमें इमारतों को खींचा गया है तो कितने मतलब हिसाब से कि इसमें अगर ये कार्निसेस बनी है, जो नीचे कार्निसेस बनी है वो कितने सही तरीके से ये खींची गई हैं, तो ये सिमिट्री हमको देखने को मिलती है, सममित व्यवस्था देखने को मिलती है। हाँ, हाथी था, वंदना वर्मा जो हाथी थी आप बिल्कुल आ, सही बोल रही हैं, जो कंपोजिट एनिमल जिसके अंदर कई सारे जीवों को दिखाया गया था। अब हम आते हैं इसी में दूसरा, हमने जाना दक्कनी शैली के बारे में विशेषता। अब इनमें एक एक करके हम जान लेते हैं कि इन पूरे दक्कन में कहां कहां की पेंटिंग्स बहुत फेमस है। <coughs> सबसे पहले बात करेंगे हम अहमदनगर की। देखिए, अहमदनगर आज के महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में तो हमने बताया, जो अभी अभी प्रणव ने बताया था, बहुत ही अच्छी बात बताई कि बिंद से लेकर नर्मदा के बीच में हो सकता है कि बहमनी शासन रहा हो, और वो बहमनी शासन जो था वो टूटा 1520 में, और जैसे ही टूटा तो पूरे राज्य को पांच टुकड़ों में बांट दिया गया। जो भी जो उसके मुस्लिम नवाब थे, मुस्लिम शासक थे, उन्होंने उसको अपने कब्जे में ले लिया, उनके देखरेख में ये पेंटिंग्स हुई। तो इसी में कुछ जगह आपको महाराष्ट्र में मिलेंगी, कुछ कर्नाटका में मिलेंगी, कुछ तमिलनाडु में मिलेंगी, राइट। तो हम देखेंगे कि अहमदनगर जो शैली की लघु चित्रकला है वो दक्कन शैली की लघु चित्रकलाओं का ही एक उपशैली है। अहमदनगर आज के महाराष्ट्र में है और उस समय लगभग 1553 से लेकर 1565 के बीच में उसको वहां के हुसैन निजाम शाह प्रथम ने उसको संरक्षण दिया था, मतलब कि उनके देखरेख में ये पेंटिंग हमको देखने को मिलती है, बनी हुई थी। जो सबसे पुरानी पेंटिंग हमको अहमदनगर उपशैली की, जो कि दक्कन शैली की लघु चित्रकला का ही एक हिस्सा है, जो देखने को मिलती है वो पेंटिंग है, उसका नाम है तारीफे हुसैन शाही। तारीफे हुसैन शाही। अब तारीफे हुसैन शाही, तारीफ का मतलब क्या होता है? किसी की आ, कि, आ, किसी के बारे में अप्रेज करना, राइट, किसी की प्रशंसा करना। तो उस आ, उसमें क्या था, हुसैन शाही, हुसैन शाह हुसैन शाह जो हुसैन निजाम शाह था प्रथम पंद्रह सौ तिरपन से लेकर पंद्रह सौ पैंसठ के बीच में इसका शासनकाल था अहमदनगर पे, उसके ऊपर और उसकी रानी के ऊपर, मतलब आप जानते हैं कि कई सारे राजा अपने बारे में सुनना बहुत ही पसंद करते थे, अपने दरबार में गायकों को रखवाते थे और अपने ही बारे में प्रशंसा के लिए गाने गवाते थे। मुसलमानों में भी ऐसा हमको देखने को मिलता है, ऐसा हमारे राजपूतों में भी देखने को मिलता है कि भाई वो आएगा सुबह सुबह हमारे बारे में, मतलब कि हमारे पुरखों ने क्या किया, मैंने कहाँ पे लड़ाई लड़ी, ये सारी गाने वो गा के जाएगा। वैसे ही क्या होगा, अपनी पेंटिंग पोर्ट्रेट बनवाएंगे। तो उसी तरह से इन्हीं गानों में, इन्हीं कविताओं में उन्होंने एक कविता लिखवाई थी। हुसैन निजाम शाह प्रथम ने एक कविता लिखवाई थी जो उनके बारे में और उनकी पत्नी, उनकी जो रानी थी, उनके बारे में, उनकी प्रशंसा के बारे में कविता थी। उसी कविता के ऊपर हमको पेंटिंग देखने को मिलती है जो सबसे पुरानी पेंटिंग है, राइट। अब हम देखते हैं other works executed under this school have Persians influence reflected in the high horizon, golden sky and the landscape. अब देखिए इस शैली के तहत जो दूसरे चित्र हमको देखने को मिलते हैं उनमें हमको फारसी प्रभाव ज्यादा देखने को मिलता है। फारसी प्रभाव क्यों देखने को मिलता है? देखिए बहमनी साम्राज्य के बाद से, बहमनी साम्राज्य के बाद से ये टूटे हैं, सारे के सारे मुस्लिम हैं। तो जितने भी उस समय के मुस्लिम शासक रहे होंगे, और आप पाएंगे कि ये सेम चीज मुगलों में भी थी, वो अपने आप को मानते ये थे कि वो ईरान के जो राजा रहे होंगे या ईरान के जो वहां के माइथोलॉजी में जो कहानियां रही होंगी, वो अपने आप को उससे मतलब रिलेटेड मानते थे, उससे रिलेटेड मानते थे, ठीक है। तो वैसे ही बाद के चित्रों में आपको पर्शियन प्रभाव देखने को मिलता है, जहां पे आसमान को बहुत ही ऊंचा दिखाया जा रहा है या और उसको गोल्डन कलर से दिखाया जाएगा। देखिए यहां पे ये आसमान है, आसमान गोल्डन दिखाया गया है, ठीक है, और लैंडस्केप दिखाया जाएगा, मतलब कि वहां पे पहाड़ होंगे, वहां पे आप पाएंगे कि और पेड़ होंगे, आसमान होगा, तो इस तरह के लैंडस्केप परिदृश्य भी देखने को हमको मिलते हैं। एक पेंटिंग्स में तो ये दिखाया गया है, in one of the paintings the females are shown in a northern costume with a scarf around the body which is a southern tradition, ठीक है। मतलब आप देखिए इससे आप क्या समझ सकते हैं, दक्कन शैली में आप पाएंगे कि लगभग उत्तर की शैली का भी प्रभाव देखने को मिलता है। कैसे प्रभाव देखने को मिलता है, यहां पे देखिए कि जो महिलाएं दिखाई गई हैं वो महिलाएं जो कपड़ा इन्होंने पहन रखा है, राइट, जो इनकी वेशभूषा है वो आपको नॉर्थ में यूज होने वाली वेशभूषा है।
नॉर्थ में यूज होने वाली वेशभूषा है। बट इसके ऊपर जो इन्होंने ये साल ले रखा है, साल ले रखा है, ये साउथ का ट्रेडिशन है। या इस तरह से आपको क्या पता चलता है, जो अहमदनगर की उपशैली है लघु चित्रकला की, जो कि दक्कन शैली की लघु चित्रकला की ही एक उपशैली है, यहां पे दोनों का ही संगम मिलता है, नॉर्दर्न कॉस्ट्यूम का या फिर नॉर्दर्न पहनावे का और सदर्न पहनावे का। अब हम देखेंगे कि यह अहमदनगर शैली क्या है। अहमदनगर शैली ही देख रहे हैं। यहां पे देखिए, other notable paintings include Hindola Raga, portraits of Burhan Nizam Shah two and of Malik Ambar. Malik Ambar क्या आपको याद आ रहा है? ओके, सोचिए और बताइएगा कि भाई मलिक अंबर कौन था। आप लोगों ने शायद उसको मूवी वूवी में भी देख रखा होगा। तो दूसरी जो पेंटिंग हमको देखने को मिलती है इस अहमदनगर शैली की, वो है Hindola Raga. What do you mean by Hindola? Hindola से आप क्या समझते हैं? यहां पे जितने लोग देख रहे हैं, क्या उसमें से कोई गुजराती है? कोई गुजराती है यहां पे? ओके, नहीं है। देखिए, हिंडोला का मतलब होता है झूला। तो ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण और राधा दोनों ही झूले पे बैठे हैं और जो भी अपनी प्रेम की बातें कर रहे हैं और बाकी लोग जो है खुशियां मना रहे हैं। तो ये जो है हिंडोला राग उस समय की काफी मशहूर पेंटिंग है। हाँ, इसमें से बहुत सारे हिस्से एनसीईआरटी के बुक से लिए गए हैं, कुछ हिस्से एनसीईआरटी के अलावा जो आपकी स्पेक्ट्रम वाली बुक है वहां से लिए गए हैं। Military leader and prime minister of the Ahmednagar Sultanate in the Deccan region of India, बिल्कुल बहुत ही अच्छा, मलिक अंबर था वो। अब हम देखते हैं, अहमदनगर खत्म हो गया, अब हम देखते हैं बीजापुर स्कूल के बारे में। अहमदनगर को आपने देखा कि Ahmednagar was located in Maharashtra, but now Bijapur जो कि बहमनी साम्राज्य का ही हिस्सा था, पांच भागों में जब वो टूटा तो उसका जो बीजापुर वाला हिस्सा है वो हमारे कर्नाटका में पड़ता है, आज के कर्नाटका में, और आज इसको विजयपुरा कहते हैं, इसका नाम विजयपुरा है। यहां पे जो बीजापुर उपशैली की लघु चित्रकला आपको देखने को मिलती है वो अली आदिल शाह प्रथम, नाम नोट कर लीजिएगा, उनके संरक्षण में सर्वप्रथम विकसित हुई थी। इनका शासनकाल हमको 1558 से लेके और 1580 तक मिलता है। बाद में यही चित्रकला को और ज्यादा इनके बाद जो संरक्षण दिया वो इब्राहिम द्वितीय थे, इब्राहिम टू, 1580 से लेके 1627 के बीच।
प्रणव, जो आप एनसीईआरटी पूछ रहे हैं, मैं बिल्कुल ही एनसीईआरटी है, इसमें स्पेक्ट्रम बुक है, उसके अलावा एक और सी है ना वो गवर्नमेंट की साइट जहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है आर्किटेक्चर वगैरह ये सारी चीज़ों के बारे में, ART AND CULTURE वगैरह के बारे में, तो वहाँ से भी हमने एक सीसीआरटी वगैरह है, तो वहाँ से भी मैंने ये चीज़ें उठाई हैं। You know it takes more than three four hours to make all this. मैं डेली आपको क्लास के बाद से ये प्रिपेयर ही करते रहता हूँ। चलिए फिर हम देखते हैं कि rich glowy and vibrant colours such as gold and white were used freely. ठीक है, इसमें हम पाएंगे कि जो भी आ, क, मतलब रंगों का प्रयोग होता था बीजापुर में, the colours which were used they were actually the gold and white. ठीक है, ज्यादातर हमको गोल्ड कलर, सोने के रंग, यहां पे देखिए जो बॉर्डर्स बने हैं ये आपको सोने के रंगों के बॉर्डर्स आपको देखने को मिलते हैं। मतलब कि जो भी आपको ऐसे चित्र आपको देखने को मिलेंगे कि वो बहुत ही चमकदार होंगे, चमकने वाले होंगे। और जो भी महिलाएं आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं उन पे आपको लेपाक्षी की जो मूरल पेंटिंग है, कल मैंने जो क्वेश्चन करा रहा था वहां पे भी लेपाक्षी के बारे में आया था। Where is Lepakshi mural paintings? भद्र क्या है, किस टेम्पल में है, लिखिए फटाफट। मैं इसलिए आपको पूछ रहा हूं क्योंकि these are very much important. अगर आज पढ़ाया तो कल पता होना चाहिए, फटाक से आना चाहिए। I expect कि आप में से कोई लिखेगा। चलिए, तो इसमें जो भी हमको पेंटिंग देखने को मिलती है, आ, महिलाओं की, महिलाओं के चित्र देखने को मिलते हैं, वो लेपाक्षी की जो मूरल्स हैं, मूरल का मतलब भित्ति चित्र, भित्ति चित्र का मतलब चाहे वो दीवालों पे खींचे हों और या फिर हमारे छतों पे खींचे हों, किसी भी सॉलिड स्ट्रक्चर के ऊपर वो खींचे जाएंगे। लेपाक्षी पेंटिंग हमारी किसी टेम्पल के अंदर है, बताइएगा कमेंट करके कि किस टेम्पल के अंदर है। देखिए जो इसमें सबसे अच्छा चित्र है बीजापुर स्कूल में, बिल्कुल ही डिफरेंट, वो क्या है, नुजुम उल उलूम है उसका नाम, इस चित्र का नाम है नुजुम उल उलुल। इस नुजुम उल उलुल में क्या दिखाया गया है, ऐसा माना जाता है कि वहां के जो सुल्तान थे, सुल्तान अली आदिल शाह, उन्होंने इसको खुद से बनवाया था। और ये था क्या, एस्ट्रोलॉजी या फिर एस्ट्रोनॉमिकल इंसाइक्लोपीडिया, खगोल विज्ञान से संबंधित। ठीक है, खगोल विज्ञान से ये संबंधित था। खगोल विज्ञान में किन-किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसके बारे में था। और उसके अंदर जो चित्र है उसका इलस्ट्रेशन है, माना जाता है कि सुल्तान अली आदिल शाह ने ही बनवाया था। यहां पे देख रहे हैं जो भाषा प्रयुक्त की गई है वो फारसी भाषा है। ठीक है, और ये जो चित्र है यहाँ पे ओके, बिल्कुल वीरभद्र के मंदिर में है वो लेपाक्षी पेंटिंग। और ये कहां पे है वीरभद्र बंदरा, बताइए, जगह बताइए लोगों को। आंध्र प्रदेश में, वेरी गुड, ठीक है। अब देखिए, this manuscript contains more than 400 miniatures which encompasses Islamic and Hindu tradition from Nujum al Ulum. ये जो नुजुम उल उलुल जो है वो एक इंसाइक्लोपीडिया है खगोल विज्ञान से संबंधित। उस समय जो सुल्तान थे उनकी रुचि रही होगी इसमें, खगोल विज्ञान में, ज्योतिष विज्ञान में, आसमान में कितने तारे हैं, कौन कौन से नक्षत्र हैं, सूरज होता है, ये होता है, ये सारी चीज़ों के बारे में। तो उन्होंने अपने हिसाब से इंसाइक्लोपीडिया बनाई। उस इंसाइक्लोपीडिया के अंदर छोटे छोटे, ठीक है, छोटे छोटे आप पाएंगे कि 400 इस तरह के लघु चित्र हमको देखने को मिलते हैं। बिल्कुल सही है प्रणव, ओके। इसमें और क्या क्या चीजें हैं जो इस्लामिक एंड हिंदू ट्रेडिशन के जो मिनिएचर्स हैं उन सब का प्रभाव इनमें देखने को हमको मिलता है। याद रखिएगा बीजापुर स्कूल में है नुजुम अल उलुम, इसी तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, right. Okay, man wearing, Bijapur school में अगर मैन को दिखाया गया है तो उनको क्या पगड़ी में दिखाया जाएगा। पगड़ी कहने का मतलब कि आज जो है चाहे सरदारों में पगड़ी बांधी जाती है वैसी, या फिर राजपूतों में साफा बांधा जाता है वैसा, या फिर हमारे मराठा वाले प्रदेश में भी लोग पगड़ी बांधते हैं वैसा नहीं। यहाँ पे बीजापुर स्कूल की अगर बात को वो हो रही है तो जो इस्लामिक ट्रेडिशन में पुराने समय में जिस तरह से पगड़ी बांधी जाती थी उस तरह की पगड़ियां हमको देखने को मिलती हैं। तो जो भी मेन है वो पगड़ियों के साथ मिलेंगे या और रॉयल कॉस्ट्यूम्स में मिलेंगे। जो भी उनकी पोशाक होगी वो शाही पोशाक होगी। और जो भी औरतें हैं अगर उनके चित्र आपको देखने को मिलते हैं तो उनकी आंखें बहुत बड़ी बड़ी होंगी, इलोंगेटेड, जैसे आंख को खींच दिया है पीछे की तरफ। और उनको दिखाया गया कि वो बिल्कुल ही सोने के आभूषणों से लदी हुई हैं, साड़ी भी उनकी पेंटेड होती थी। तो इस तरह का हमको देखने को मिलता है बीजापुर शैली की उपशैली की लघु चित्रकला में, जो कि दक्कन शैली की उपशैली है। बैकग्राउंड जो होगा वो हमको दिखाएगा कि या तो वृक्ष हैं जिसमें हमें फूल दिख रहे हैं, या फिर पक्षी हैं उड़ते हुए, ठीक है, या फिर क्या है, arabesque on the top of the throne can be commonly seen. Okay, anyone who is going to answer this, what is arabesque? Arabesque याद करो, मैं जब आर्किटेक्चर पढ़ा रहा था वहां पे मैंने आर्बिस्क मेथड को बताया था। आर्बिस्क मेथड क्या है?
चलिए इंतजार कर रहा हूँ। हाँ ओके, फेंटा बोलते हैं मराठा में, बट वो शादी में पहने जाते हैं। हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा। नो साहब। बीजापुर स्कूल में देखिए यहाँ पे इस तरह की पगड़ी की मैं बात कर रहा हूँ, राइट, इस तरह की पगड़ी की बात कर रहा हूँ। पीछे आपको जो भी ट्रीज वगैरह मिलते हैं, ट्रीज, इसमें आपको फ्लावर्स भी मिलते हैं, राइट। जो भी इनकी पोशाक आप देखिए, शाही पोशाक देखने को मिलती है, इसी की बात मैं कर रहा था। और ये जो बीजापुर की उपशैली है वो बाद में इब्राहिम टू के समय में, इब्राहिम द्वितीय, पहला संरक्षण किसने दिया था? सुल्तान अली आदिल शाह ने। और बाद में, एक मिनट, अली आदिल शाह प्रथम ने, और बाद में दिया था किसने? हमारे इब्राहिम द्वितीय ने, जो कि खुद से एक कैलीग्राफर था। एक कैलीग्राफर का मतलब क्या होता है? What is calligraphy? अभी आ, सालू आप बोल रहे थे कि सर थोड़ा साफ लिखिए। देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि कैलीग्राफी क्या होती है। जैसे मुझे लिखना है यहाँ पे एप्पल, तो मैं जब एप्पल लिखूंगा तो कैलीग्राफी में फिर मैं ऐसे एप्पल लिखूंगा, राइट, इस तरह से। तो this style of writing is called calligraphy, ठीक है। तो जो ये इब्राहिम द्वितीय था, इब्राहिम टू था, उसके समय में बीजापुर शैली की जो चित्रकला, लघु चित्रकला देखने को मिलती है वो और ज्यादा बेहतर हो गई थी। वो खुद से एक कैलीग्राफर था। अच्छा, गुंबद नहीं होता है अरबिस्क जो होता है वो गुंबद नहीं होता है, अरबिस्क एक विधि होती है बनाने की, ठीक है। ओके, कोई बात नहीं, आप लोग उसको चेक कीजिए जो मैंने पीछे पढ़ाया है। What is अरबिस्क मुझे बताइए, मैं एक बार बता चुका हूं, नहीं अगर ये होता है तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि क्या होती है। तो वो खुद से एक कैलीग्राफर था, एक कवि था, इसको सुलेखक कह सकते हैं, कवि था और संगीतकार भी था। अब हम आएंगे गोलकुंडा स्कूल के बारे में। अब देखिए गोलकुंडा स्कूल क्या है। गोलकंड, गोलकुंडा जो शैली है, गोलकुंडा उपशैली, वो दक्कन शैली की ही एक उपशैली है। और ऐसा माना जाता है कि जो कुतुब शाही राजवंश था, कुतुब शाही वंश था, 1512 से लेके 1687 के बीच में, वो ये गोलकुंडा उसकी कैपिटल थी, ठीक है, शुरुआती दौर में उसकी राजधानी थी। Okay, surface decoration based on rhythmic linear patterns of scrolling, right, and interlacing foliage tendrils. इसका मतलब, आर्बिस का मतलब क्या होता है कि हमने जो भी, मान लीजिए कि कोई भी चीज बनाई है, ये ज्यादातर अरबिस्क मेथड जो है हमको इस्लाम में ही देखने को मिलता है, अरब से संबंधित हो। आ, ये वंदना ऊपर प्रणव ने लिख दिया है। इसका मतलब है कि जो दीवाल ओवाल होते थे, दीवाल जो होते थे मुगलों के टाइम में या फिर जो भी इस्लामिक लोगों के टाइम में, उसमें क्या होता था कि उनको कैसे समझाया, कैसे सजाया जाता था। स्क्रोलिंग एंड इंटरलेसिंग फोलिएज, इसमें इस इस तरह की कोई आकृति बनी होती थी, राइट, एक दूसरे से सटा सटा के और इस इस तरह से, राइट। तो इस विधि को अरबिक विधि कहते थे। दीवारों पे जो सजावट होती थी वो एक दूसरे से जुड़ी हुई, जैसे मान लीजिए कि ये पहले बनाया, फिर ये बना दिया, फिर ये बना दिया, तो ये एक साथ एक पूरी लड़ी बनती थी दीवारों पर, और ये लड़ी बनाने की ही कला को हम अरबिस्क मेथड कहते हैं। बारीकी से डिजाइन बनाना, बिल्कुल ओके। अब हम चलते हैं कि गोलकुंडा स्कूल के बारे में, जो शुरुआती दौर में कुतुब शाही डायनेस्टी थी, जो माना जाता है कि 1512 से लेकर 1687 के बीच में थी। उसकी जो शुरुआती दौर में जो कैपिटल थी वो हमारे यहाँ पे गोलकुंडा में थी। अब देखिए हमने तीन जगह देखी, हमने देखा पहला वाला वो महाराष्ट्र में था, फिर हमने देखा बीजापुर, बीजापुर कर्नाटका में है, और अब हम देख रहे हैं गोलकुंडा, ये तेलंगाना में है। तो आप देखिए कि अहमदनगर से लेके बीजापुर और गोलगं-, गोलकुंडा, ये महाराष्ट्र से लेकर के उसके बाद से आपके कर्नाटका, और अब हम हैदराबाद में भी आ गए हैं। तो यहां तक और इससे आगे भी हम बताएंगे कि कहां तक ये फैला हुआ था, ठीक है। तो गोलकंडा, गोलकुंडा जो शैली की उपशैली की लघु चित्रकला है वो हमको कुतुब शाही डायनेस्टी में देखने को मिलती है। गोलकुंडा जो है वो हैदराबाद में है, तेलंगाना में, राइट। अब इसको वहां का जो मोहम्मद कुली कुतुब शाह था उसके संरक्षण में यह आगे बढ़ी थी। इसमें हमको ज्यादातर जो ईरानी कला है, ईरान की जो कला है चित्रकला की, वो देखने को मिलती है। अब ईरान की कला कैसी थी, आपको मैंने जब मुगलों के बारे में बताया था, याद कीजिएगा सभी लोग, मुगलों के बारे में जब मैंने आपको बताया था उसी समय मैं बता रहा था कि जब हुमायूं अपनी जान बचा करके शेर शाह सूरी के डर से और अपने बीवी को, अपने वाइफ को, और अकबर जो था वो उस समय पेट में था, वाइफ को छोड़ करके पाकिस्तान में एक अमरकोट है, वहाँ पे एक रजवाड़ा है।
वो अभी भी वो लोग हिंदू हैं, मतलब they have not change and still they they are hold in very high respect in Pakistan. Amarkot के वो राजपूत हैं, तो उनके यहाँ उनको छोड़ करके भाग गया Humayun, and he went and he lived in the, जो ईरान के शाह के यहाँ वो दरबार में जान बचा के उनसे मदद मांगने के लिए रहे, काफ़ी दिनों तक रहे। और वहाँ पे जब रहे तो वहाँ पे ईरान की चित्रकारी से काफ़ी प्रभावित हुए थे। चीज़ों को रिलेट करना सीखो, अगर हिस्ट्री या कोई भी चीज़ पढ़नी है फट से हमें जैसे अभी अरबिस क्या होता है, फटाक से मैंने बोला कि आप दिमाग में लाओ कि कौन सी विधि है अरबिस, आप वास्तुकला में जाओ तो चीजें जब एक दूसरे से इंटरलिंक रहेंगी समझने में बहुत आसानी होगी। तो हुमायूं ने देखा कि भाई ईरान के दरबार में जो ईरानी शाह था उसके दरबार में बहुत ही अच्छी पेंटिंग वेंटिंग हो रही है, तो वहां से दो कलाकारों को, दो चित्रकारों को लेकर के आया। एक का नाम था अब्दुल शम्मद, दूसरे का नाम आप बताएंगे, ठीक है। तो इन दोनों को वो लेके आया और आकर के फिर वो फायर कर गया। और वही कलाकारों ने बाद में जाकर के, ऐसा माना जाता है कि जो तूती नामा वगैरह के जो चित्र थे अकबर के समय में उन्होंने बनाया था, राइट। तो यहां से वो बात क्लियर हो जाती थी कि ईरानी कला जो चित्रकला थी वो कितनी अच्छी थी। तो यहाँ गोलकंडा के जो गोलकुंडा के जो उपशैली है दक्कनी शैली के अंदर, उसमें हमको ईरानी प्रभाव देखने को मिल जाते हैं। हाँ, सालू शुक्ला सही है, चेक कीजिए कि कब ये तेलंगाना हमारा बना है। बिल्कुल आ, हाँ, शुरुआती दौर में अगर इससे पहले अगर हम 2012-13 का एग्जाम दे रहे होते तो उस समय हम कहते हैं कि गोलकुंडा जो है वो आंध्र प्रदेश में है, बट अभी आप जो लिखेंगे, अभी लिखेंगे यहाँ पे प्रेजेंट डे लिखा है, located in present day Hyderabad, तो अभी आप जो लिखेंगे वो लिखेंगे कि भाई हैदराबाद में है, हैदराबाद के पास है गोलकुंडा, जो कि आज तेलंगाना में है, इनफैक्ट वहां की राजधानी है, और शायद अभी यूटी भी है क्या? क्या हैदराबाद एक यूनियन टेरिटरी है? मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, बता नहीं रहा हूं, पूछ रहा हूं। ओके, मीर शहीद अली, ठीक है, हाँ, एक सम्मद और दूसरा सईद अली। अब हम चलते हैं। The earlier execution is a group of five charming paintings which shows dancing girls entertaining the guest. One of these miniatures shows the kings wearing white Muslim coat with embroidered vertical band. देखिए, जो गोलकुंडा शैली में, गोलकुंडा की उपशैली में लघु चित्रकला देखने को मिलती है, उसमें शुरुआती दौर की जो पेंटिंग्स हमको देखने को मिलती है, हाँ अभी नहीं है, चलिए बहुत अच्छा है, अभी नहीं है।
ओके, तो हम देखते हैं कि शुरुआती दौर में जो हमको पेंटिंग्स देखने को यहाँ पे मिलती हैं उसमें पांच पेंटिंग है जिसमें दिखाया गया है कि किस तरह से कुछ लड़कियां नृत्य कर रही हैं, कुछ बालिकाएं वहां पे नृत्य कर रही हैं और वहां पे गेस्ट का एंटरटेनमेंट कर रही हैं, मतलब कि नर्तकियां हो सकती हैं। उसके अलावा राजा को दिखाया गया है कि उसने व्हाइट कलर का जो भी एक मुस्लिम लोग पहनते हैं उस तरह का पहनावा होता है, कोट होता है, और उस पर वर्टिकल ऊपर से नीचे की तरफ एम्ब्रॉयडरी कढ़ाई की गई है। हाँ बिल्कुल वंदना शर्मा, ठीक है, सही है, वंदना वर्मा, सॉरी। अब हम आते हैं गोलकुंडा स्कूल में किस तरह के कलर का, रंगों का प्रयोग किया जाता था। तो कलर कौन कौन से होते थे, देखिए पिंक को मिला दिया, ब्लू को मिला दिया एंड ग्रीन को मिला दिया, pale white, yellow and mauve, इन रंगों का प्रयोग होता था गोलकुंडा पेंटिंग में। कोई डाउट है मौवे क्या होता है, कोई बताएगा मुझे? मौवे जो भी रंगों का प्रयोग होता था, आ, कलर मेन भी है सर, बिल्कुल, क्योंकि अगर कलर दे रहा है, जैसे मैं क्वेश्चन जो डाला था कि भाई चारकोल का यूज होता था कि पेंसिल का यूज होता था शाहजहां के समय में, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, you need to understand which colour was used, समझ रहे हैं प्रणव, बिल्कुल ही आप सही बोल रहे हैं। तो देखिए गोलकुंडा शैली में एक तो पिंक का प्रयोग होता था, पिंक मतलब गुलाबी, ब्लू का मतलब नीला, ग्रीन का मतलब हरा, फिर पीलापन लिए हुए सफेद, पेल वाइट, ओके मैं अभी बता रहा हूं शालू, फिर येलो मतलब कि पीला, फिर हम देखेंगे मऊवे, मऊवे होता है पर्पल कलर, आप लोग जानते हैं पर्पल बैंगनी कलर का होता है। अब इस पर्पल में थोड़ा सा येलो कलर मिला दो, जैसे ही पर्पल में आप येलो कलर मिलाएंगे तो वो हमारा मऊवे कलर बन जाएगा। अंडरस्टूड? तालू, वंदना, प्रणव, आप बताइए कि आप लोग इस बात को समझे या नहीं समझे। उसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि जो भी इसमें कॉस्ट्यूम्स यूज होते थे, कॉस्ट्यूम्स यूज होते थे उनको सुनहले रंग का दिखाया गया है। जैसे अगर यहाँ पे आप एक देखिए एक पेंटिंग दिख रहे हैं, और ये पेंटिंग किसकी है आपको तो शायद भगवान कृष्ण की, lady with the myna bird है, कृष्ण नहीं है, ये लेडी है, इसके हाथ में एक मैना है। लैंडस्केप भी आपको देखने को मिल रहा है, कलर कौन कौन से आपको ब्लू ब्लू देखने को मिल रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन देखने को मिल रहा है, राइट, ग्रीन देखने को मिल रहा है। उसके बाद पीलापन लिए हुए व्हाइट है ये, पीलापन लिए हुए व्हाइट है, रेड भी देखने को मिल रहा है थोड़ा सा हमको, और उसके बाद मौवे कलर, पर्पल। अब आप इसको ये वाला जो कलर देखने को मिल रहा है, ये ये पर्पल कलर है, बैंग बैंगनी रंग का आपको देखने को मिल रहा है थोड़ा सा, इसमें आपने येलो मिला दिया है इसलिए ये कलर है, तो दिस इज मौवे कलर, ठीक है। और इसमें अगर कॉस्ट्यूम्स दिखाए जाते थे, पोशाक या फिर आभूषण या कोई इमारत या कोई बर्तन देखते थे, तो आपको ये गोल्ड सुनहरे रंगों को देखने को मिलते हैं, सुनहरे रंग में। तो जो काफी फेमस पेंटिंग है वहां की, मैंने बता दिया, ये lady with the myna bird. ये जो लेडी है वो एक मैं मैना क्या होती है, मैना एक पक्षी होती है। पुराने समय में काफी फेमस है तोता मैना की प्रेम कहानी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। हाउ, वो दूसरा दूसरे टाइप का बर्ड है और जो हमारा पैरट होता है, मैना दूसरे टाइप की होती है, कैसे प्रेम होगा? बिल्कुल ही प्रेम नहीं होगा। बट शुरुआती दौर में ऐसा लोग कहते थे। तो इस यहाँ लेडी के हाथ पे मैना बैठी हुई है, ठीक है। उसके अलावा और भी पेंटिंग है गोलकोंडा शैली की, वो है कि कोई, हाँ रेड गोल्ड है, ठीक है, रेड और गोल्ड, कालू शुक्ला। तो आप जो है ये भी देखती हैं, आप देखते हैं कि कुछ एक पेंटिंग ऐसी भी है जहां पे कोई महिला है हुक्का पी रही है। हुक्का अगर आपको जानना है कि क्या चीज़ होती है तो आप थोड़ा सा वेस्टर्न यूपी वाले हिस्से में जाइए, हरियाणा में जाइए, वहाँ पे हुक्के का काफ़ी शौक है, लोग पीते हैं। राजस्थान में भी जा सकते हैं, बिहार में भी देखने को हुक्का लोग पीते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कुल्लियते मोहम्मद कुली, हाँ बिल्कुल प्रणव, तो वहां पे लेडी हुक्का पीते हुए दिखाई गई है। उसके अलावा कुलियत ए मोहम्मद कुली कुतुब शाह, अब सुल्तान जो थे, अब इन सुल्तान का नाम क्या था जो जिन्होंने इसको काफी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह 1580 से 1611, ये क्या करते थे, ये कविताएं भी लिखते थे। तो इनके कविताओं का कलेक्शन जो है वो हमको देखने को मिलता है, राइट। और उसके ऊपर इलस्ट्रेशन पेंटिंग्स बनी है। आ, हिंदी ऑनर्स 229 गांव में, मोहम्मद आशिफ, अच्छा अच्छा, गांव में, गांव में देखने को मिलता है। ये इतना लंबा आपका नाम है, मैं सोचा कि क्या लिख रहे हैं आप। गांव में देखने को मिलता है हुक्का पीने का। अब हम तो मैंने बताया कि बहमनी साम्राज्य टूटा और टूटने के बाद वो पांच हिस्सों में बना। बीजापुर अलग हुआ, गोलकुंडा अलग हुआ, अहमदनगर हुआ, बिदर अलग हुआ, बरार अलग हुआ। तो स्पेशली जो शुरुआती तीन है, बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर, यहां पे आपको लघु चित्रकला की शैली देखने को मिलती है, बाकी बीदर में और बरार में नहीं देखने को मिलती है। तो यही तीन इंपॉर्टेंट है, मैं वही दूंगा आपको जो इंपॉर्टेंट है। अब हम आते हैं अब हम आते हैं किसके ऊपर, साउथ इंडियन मिनिएचर्स के ऊपर, राइट। साउथ इंडियन मिनिएचर्स, देखिए साउथ इंडियन मिनिएचर्स, दक्कन में जो नहीं आया वो साउथ इंडिया है। जैसा कि अभी अभी प्रणव ने बताया था कि बिंद हिमाचल, जो बिंद हिमाचल है, बिंद पर्वत है, सॉरी बिंद पर्वत है, उस बिंद पर्वत के नीचे से लेकर के और आगे नर्मदा नदी तक हमारा दक्कन हुआ करता था। अब उससे आगे वाले हिस्से को हम साउथ इंडिया कहते हैं। साउथ इंडिया मतलब कि दक्षिण भारत। और यूजुअली था क्या कि जो भी बहमनी समाज से पांच टूटे वो हमारे दक्कन पेंटिंग वहां पे मिलती है, और उससे आगे जो उसके हिस्सा नहीं थे वहां पे हमको साउथ इंडिया की मिनिएचर्स देखने को मिलते हैं। इनमें कौन कौन से प्रमुख हम देखते हैं। अब देखिए कि अगर हम दक्षिण भारत के इतिहास को देखें तो वहां पे लघु चित्रकलाओं का इतिहास लगभग नौवीं शताब्दी पुराना है, मतलब कि लगभग 800 से लेकर के और 900 के आसपास क्या ये है, एडी, एडी अनुडोमिनी, ठीक है। नाम इतना डिफिकल्ट नाम क्यों रखते थे सर ये लोग, अब मैं कैसे बता सकता हूँ वरना अब उनके जो आ, क्योंकि सारे कुल्लियते मोहम्मद कुली नहीं, actually this is not his name, ये उनकी पेंटिंग है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह था नाम उनका। अब हमारे में भी जैसे आप तो अभी इनको लग रहा है, आपको लग रहा है कि ये बड़ा नाम है, आप साउथ इंडिया में मेरे कई सारे फ्रेंड हैं जो मेरे साथ मतलब जॉब में हैं, उनसे मैं नाम पूछता हूं तो वो बस अपना छोटा सा नाम बताते हैं। <laughs> उनके उनके नाम भी बहुत बड़े बड़े होते हैं, इवन हम कई बार उनको प्रोनाउंस भी नहीं कर पाते। तो हम देखते हैं कि साउथ इंडिया की पेंटिंग्स को बात करें तो के बारे में बात करें तो यहाँ की पेंटिंग्स लगभग आठवीं से लेकर नौवीं शताब्दी के बीच की है। ओके, ठीक है, तो नौवीं शताब्दी के बीच की है। और मुख्यतः साउथ इंडिया के लघु चित्रकलाओं में जो विषय वस्तु का प्रयोग हुआ है, विषय वस्तु का मतलब हुआ थीम्स, थीम्स का मतलब हुआ किस पे आधारित पेंटिंग बन रही है, उसके कहानी क्या है, कहां से लिया गया है। तो ये जो भी साउथ इंडिया की पेंटिंग्स आपको देखने को मिलती है उसमें ज्यादातर जो थीम है, विषय वस्तु है, वो रिलीजियस है। रिलीजियस कहने का मतलब कि या तो किसी महाकाव्य से लिया गया होगा, या फिर रामायण से, महाभारत से, या किसी मंदिर से। तो वहां पे जो भी चीजें, और काफी अगर कॉमन सी चीज है, अगर रिलीजियस है, अगर आपको मेंस में लिखने को आया ये कि भाई रिलीजियस क्या क्या चीजें होंगे, अगर नहीं याद आ रहा है ना तो रामायण महाभारत तो लिख ही देना, रामायण, महाभारत, अगर साउथ इंडिया के बारे में है, गोलकुंडा और ये जो ना डक्कन वाले के बारे में मत लिखना, वहां पे भी रिलीजियस थीम्स हैं, बट दोज रिलीजियस थीम अगर दक्कन के बारे में है तो वहां की रिलीजियस थीम बेस्ड है ईरान के ऊपर, फारसी के ऊपर और टर्की के ऊपर। लेकिन अगर साउथ इंडिया या फिर राजपुताना या फिर दूसरे जगहों की रिलीजियस थीम अगर पूछ रही है तो सीधा सीधा आंख मूंद करके लिखना है रामायण, महाभारत, ठीक है। और उसके अलावा थोड़ा सा और जोड़ देना क्या, एपिक्स, ठीक है। और काफी कॉमन सा नाम है राधा कृष्ण की, राधा कृष्ण के चित्र। तो इस तरह से आपको याद हो जाएंगे। तो अब हम चलते हैं आगे। साउथ इंडियन मिनिएचर्स जान लिया, नौवीं शताब्दी का है और ज्यादातर थीम्स रिलीजियस है। किस तरह के रंगों का इस्तेमाल होता था, तो अधिकतर रंग जो है वो हमको देखने को मिलते हैं कौन कौन से, वेजिटेबल कलर्स। वेजिटेबल कलर सब्जी का रंग नहीं है एक्चुअल, यहाँ सब्जी नहीं होना चाहिए। क्या है ये, यहाँ पे वनस्पतियों से प्राप्त रंग, वनस्पतियों मतलब कि किसी पेड़ से प्राप्त रंग जो है। सैंडस्टोन, सैंडस्टोन कलर मतलब कि बलुआ पत्थर से अगर कोई कलर बन रहा है तो वो कलर। उसके अलावा इन पेंटिंग्स में हमको ज्यादातर टच बहुत ही ज्यादा गोल्ड का मिलता है, हैवी यूज ऑफ गोल्ड मिलता है। आप देख सकते हैं कि यहां पे एक पेंटिंग को मैंने लगाया हुआ है जो कि साउथ इंडिया शैली की है। यहां पे आप देखिए किसका है ये, रंग नीला है और हमने पहले पढ़ा था कि अगर रंग किसी का नीला आ रहा है तो आपको देखना पड़ेगा, आप जानेंगे कि वो ईश्वर के लिए प्रयोग हुआ है। राजपूतों के बारे में हमने पढ़ा था, राजपूती शैली में, राजस्थानी पेंटिंग, ठीक है, ईश्वर के लिए नीला रंग प्रयोग होता था। तो ये जो है ये बिल्कुल ही हो सकता है कि भगवान कृष्ण हो, यहां पे हमें दिख रहा है, ठीक है। उसके अलावा कई सारी जो है यहाँ पे हो सकता है रानियां हों या बाकी लोग हों, तो ये आपको देखने को मिल रहा है। हाँ, एलोवेरा से, एलोवेरा को तो जेल, जेल की तरह यूज करते थे, उसमें एलोवेरा से जो रंग प्राप्त होता, एलोवेरा से तो बिल्कुल मतलब वेटेज मिलता है। सालू शुक्ला एलोवेरा का प्रयोग उसमें रंग को मिला करके पेंटिंग में होता था, जेली के रूप में, एडहेसिव की तरह यूज होता था, जेल की तरह। जैसे मान लीजिए अगर मैं रंग कहूं तो गुलाब से हमने हमें लाल रंग मिल गया, ठीक है, तो वैसे ही दूसरे दूसरे आ, कई सारे प्लांट से हमको दूसरे रंग मिल जाते थे, तो उन रंगों का प्रयोग हमको देखने को मिलता है। हाँ, भगवान विष्णु आप कह सकते हैं।
चलिए फिर तंजौर पेंटिंग देखेंगे। साउथ इंडिया पेंटिंग हम जान रहे थे, अब इसी साउथ इंडिया पेंटिंग में कुछ एक जगहें हैं जिनके बारे में, जहां की साउथ इंडिया पेंटिंग के उपशैलियां हैं वो। तो जो तंजौर की पेंटिंग की उपशैली है वो किस लिए फेमस है? देखिए तंजौर जो है आज के हमारे तमिलनाडु में है, और स्पेशल देखिए तंजौर की पेंटिंगों को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला हुआ है, जीआई टैग मिला हुआ है, और ये पेंटिंगें 16वीं शताब्दी के आसपास की हैं। और उस समय इस तमिलनाडु पे किसका राज था? चोलों का शासन था। और बाद में आप पाएंगे कि ये वो जगहें थी कि धीरे धीरे हमारे मराठों के भी कंट्रोल में आई थी। तो अब देखिए सरफोजी महाराज मराठों के बीच से थे क्या? प्रणव आप बताइए। हाँ प्रीति मौर्य, ओके, लेकिन यहां इस पेंटिंग में तो आपको कृष्ण दिख रहा है, ठीक है। तो under the patronage of Serfoji Maharaj, जब यहाँ पे तंजौर में जब सरफोजी महाराज आते हैं तो आपको देखने को मिलती है कि यह जो पेंटिंग की कला है वो हमारी एकदम शीर्ष पे, चरमोत्कर्ष पे पहुंच जाती है। यूपी पीसीएस का क्वेश्चन है, ओके, बहुत ही अच्छा। जीआई टैग तंजौर की पेंटिंग को मिला हुआ है, बिल्कुल इसको मार्क कर लीजिए। फिर हम देखते हैं तंजौर की painting. This paintings are known for rich colour, exterior prosperity and decorative work of art. Tanjore की पेंटिंग को अगर आप देखें तो इसमें काफी आपको रिच कलर देखने को मिलता है, और जो पोस्टीरियर है, एक्सटीरियर है, मतलब कि मुख्य चित्र तो टॉप्स व्हाट्सएप हाई, कैसे हैं आप? चलिए क्लास को हम लोग देखते हैं ध्यान से। तो यहाँ पे हम भगवान कृष्ण को देख रहे हैं, भगवान कृष्ण ही है ये, लेकिन जो पीछे वाला बैकग्राउंड है जो कि मतलब इस तस्वीर का तो हिस्सा है बट इन इन लोगों का हिस्सा नहीं है, वो बैकग्राउंड काफी अच्छा और डेकोरेट किया गया है। ये पीछे देखिए पूरा एकदम मेहराब जैसा ये बनाया हुआ ये आपको देखने को मिल रहा है, कितना अच्छा, ठीक है। इसके नीचे भी आप देख सकते हैं जो एक्सटीरियर ऑफ द फिगर्स हैं वो काफी बेहतर तरीके से हमारे बनाए हुए ये मिलते हैं। और इन पेंटिंग्स को, जो तंजौर की पेंटिंग्स को कहां पे किया जाता था? दीवालों पर, लकड़ियों के पैनल पे, फिर ग्लास पेपर पे, ठीक है, ग्लास फाइबर से। हाँ मैचिंग का क्वेश्चन है, बिल्कुल सालू शुक्ला सही बोल रही हैं, मराठे थे बिल्कुल, सरफोजी महाराज, तो इसको याद कर लीजिएगा। तंजौर तमिलनाडु में है, और अगर सरफोजी महाराज हैं, Serfoji to Bhonsle was Tanjore painting of a royal procession, बहुत अच्छा। तो ये बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना कि तमिलनाडु है और अगर तमिलनाडु है तो वहां पे मराठे कहां से होंगे। याद कर लो, सरफोजी महाराज हैं। सरफोजी महाराज के देखरेख में कोई शाही जुलूस का चित्र वहां पे देखने को मिलता है। ओके, हो सकता है कि मराठों के भी कंट्रोल में ये जगह आई होगी। अब जब हम बिल्कुल अच्छे तरीके से सब जगह के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें हम जानेंगे किसने कहाँ पे राज किया। That's the portion of history, but what is related here उसको मैं बताते चलूँ। उसके अलावा हम देखते हैं कि जो पेंटिंग्स होती थी कहाँ कहाँ पे होती थी, दीवालों पे, लकड़ियों के पैनल पे, ग्लास पेपर पे। ग्लास पेपर कैसे बनेगा? जो ग्लास होता है, शीशे होता है, उसको पतले पतले रेसों में खींच लिया, ठीक है, पतले पतले रेसों में खींच करके उसके बाद उससे पेपर बनाए और उस पेपर पे या फिर जो कैनवस के ऊपर जो किया जाता है, कैनवस के ऊपर जो अवरक का कार्य किया जाता है उस पे, ठीक है, ओके, ठीक है, असालू शुक्ला, आप बिल्कुल क्लास को देखिए और बाकी थोड़ा सा ही बचा है, it's about to end, hardly 15 to 20 minutes, तो आप लास्ट में रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा। And if you can please come at 10 o'clock, Unacademy पे ही मेरी क्लास है, वहाँ पे हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं और वहाँ पे जो है प्रागैतिहासिक के बारे में पढ़ेंगे, प्री हिस्टोरिक पीरियड्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। देखिए तंजौर पेंटिंग्स को देखें तो तंजौर पेंटिंग्स में बहुत ज्यादा गोल्ड लीव्स का प्रयोग किया हुआ है and gems of different colours in order to give a decorative church. मैंने बताया कि तंजौर पेंटिंग कहाँ पे बनती थी, दीवालों पे, लकड़ियों के पैनल पे, तो वहां पे बहुत आराम से सोने के पत्थरों को लगा दिया जाता था। उसके अलावा बहुत बहु-, बहुमूल्य रत्नों को भी लगा दिया जाता था। ज्यादातर इन पेंटिंग्स में आपको रेड एंड ग्रीन कलर देखने को मिलते हैं बैकग्राउंड के लिए, ठीक है, red and green, red and green बनते थे और बैकग्राउंड के लिए red and green are preferred colours for background. यहां पे तो आपको ब्लैक बैकग्राउंड देखने को मिल रहा है, बट यूजुअली तंजौर पेंटिंग में जो बैकग्राउंड होता था वो रेड एंड ग्रीन होता था, जबकि जो येलो कलर होता था वो देवी की प्रतिमा को बनाने के लिए यूज होता था और ब्लू और व्हाइट कलर देवताओं के लिए होता था। मतलब कि अगर देवता हैं, मेल हैं, तो ब्लू एंड व्हाइट राजस्थानी में भी हमको देखने को मिलता है, लेकिन अगर देवी हैं तो येलो कलर। और जो भी इसकी विषय वस्तु रही है तंजौर पेंटिंग की, क्योंकि शुरुआती दौर से लेकर के और जिस पीरियड में ये हमको देखने को मिलती है वहां पे हिंदुओं का शासन था, इसलिए रिलीजियस ही आपको देखने को मिलेगा और हिंदू गॉड्स, गॉडेस एंड संतों की चित्र हमको देखने को मिलते हैं, हिंदू देवी देवता आदि के।
फिर हम देख रहे हैं मैसूर पेंटिंग के बारे में। देखिए मैसूर पेंटिंग क्या है। मैसूर कहाँ है? बेंगलोर से कुछ आगे है, अराउंड 80-100 किलोमीटर। मीन्स अब मैं वहाँ पे नहीं जा पाया हूँ, बट uh, मैं चाहता हूँ कि एक बार जाऊँ, देखूँ उसको। मैसूर जो है वो हमारे कर्नाटका में है, ठीक है। और ये जो कर्नाटका के मैसूर में ही मैसूर शैली की उपशैली की जो पेंटिंग हमको लघु चित्रकला की देखने को मिलती है। अब हम देखेंगे कि इसको भी मैसूर शैली की लघु चित्रकला को geographical indication tag, GI tag मिला हुआ है, राइट। अब देखेंगे कि this paintings developed under the reign of the Wadiyars and reached its peak into the reign of Raja Krishna Raj Wadiyar. देखिए आज भी जो वहां की रॉयल फैमिली है वो वडियार शासक लोग हैं। वडियार कहा जाता है कि यही मैसूर का टीपू सुल्तान था, टीपू सुल्तान था। और टीपू सुल्तान के पिता का नाम था हैदर अली, हैदर अली था, ठीक है। ये हैदर अली ने जो है मैसूर का शासन इसी वडियार फैमिली से छीन लिया था और धीरे धीरे मतलब वहां पे किया था। अन, आ, अंग्रेजों से काफी बहादुरी से लड़ा था हैदर अली। जब तक हैदर अली रहा, I really appreciate that man, तब तक अंग्रेजों की हिम्मत नहीं हुई कि मैसूर के ऊपर कब्जा करें। टीपू सुल्तान ने उसी चीज को आगे बढ़ाते हुए अंग्रेजों का जमकर मुकाबला किया, बट अपने अंतिम समय में वो हार गए। टीपू सुल्तान जो है युद्ध में मारे गए और दोबारा से मैसूर का शासन लेकर के इसी वैद्यार फैमिली को दे दिया गया। अब इसी वैद्यार फैमिली के देख रेख में ही हम देखते हैं कि जो मैसूर की लघु चित्रकला की शैली है वो उभरी है। जो मुख्य तरीके से देखें तो जो वहां के राजा कृष्णराज वैद्यार थे उनके समय में ये काफी अच्छे तरीके से मतलब फ्लोरिश हुई थी। इन चित्रों को अगर आप देखेंगे तो इसमें बहुत ही ज्यादा आपको ग्रेस, मतलब बहुत अच्छी अच्छे चित्र देखने को मिलते हैं और जो भी चीज है उसमें बहुत डिटेल से बनाए गए हैं। और वहां पे जो भी सामग्री उपलब्ध होती थी उन सामग्रियों का प्रयोग उस पेंटिंग में किया जाता था। जैसे अगर कोई गिलहरी है तो गिलहरी के बालों को लेकर के उससे ब्रश बना लिया जाता था। गिलहरी के बालों से ब्रश बना लिया गया और वनस्पतियों का या फिर खनिजों से प्राप्त होने वाले रंगों का प्रयोग किया जाता था। यहां पे आप एक चित्र देख सकते हैं, ये समुद्र मंथन का चित्र है कि कैसे एक तरफ से देवता, मैंने आपको बताया था जहां पे भी आप देवता देखेंगे या तो सफेद देखेंगे या ब्लू देखेंगे, और यहां पे आपको दैत्य राक्षस दोनों ही मिल करके बीच में एक पर्वत को रख करके और इसको एक बहुत बड़े नाग को रस्सी की तरह प्रयोग करते हुए समुद्र का मंथन कर रहे हैं अमृत पाने की लालसा में। ऊपर जो है वो सारे देवता जो है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और यहाँ समुद्र को भी दिखाया गया है कितने बेहतर तरीके से। नीचे जो है वो कक्षप को दिखाया गया है। ये कक्षप माना जाता है कि भगवान विष्णु, विष्णु की मैं बात बोल रहा हूं, विष्णु के दूसरे अवतार, सेकंड अवतार, जिस, जिसको कि हम बोलते हैं कक्षपा अवतार या फिर कुर्मा अवतार। कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने कछुए का जन्म लेकर के और उस समय जो समुद्र मंथन हो रहा था, तो समुद्र मंथन आपने देखा है कि घर में आपको मतलब दूध मथने के लिए या दही मथने के लिए जो औजार होता है उसको आप ऐसे पकड़ते हैं और नीचे ऐसे मतलब ऐसे गोल सा सर्कुलर और बीच बीच में खांचे कटे हुए से चीज का प्रयोग होता है और आप ऐसे ऐसे लेकर के दूध या दही को मथते हैं। तो वैसे ही पहाड़ तो लगा दिया लेकिन नीचे कुछ बेस तो चाहिए ना वैसे गोल वाला। तो भगवान विष्णु बहुत बड़े कछुए का जन्म लिए थे और उस जो जो नीचे वाला हिस्सा था उसको बेस दिया था और तब जाके समुद्र मंथन हो पाया था। तो मैसूर पेंटिंग हमको इसके बारे में देखने को मिलती है। जो भी चीजें हैं बहुत ही डिटेल में बनी है। गिलहरी के बालों का प्रयोग ब्रश के लिए किया गया है और वेजिटेबल और मिनरल कलर्स का प्रयोग किया गया है, ठीक है, ओके। ये बहुत ही तंजोर पेंटिंग जैसे इसमें समानता मिलती है। मैंने बताया था कि हाँ नाग वासुकी हैं, ओके, बहुत अच्छा, वंदना वर्मा। फिर हम बात क्या बोल रहे हैं कि मैसूर पेंटिंग जो है वो हमको तंजोर पेंटिंग जैसे ही मिलती है। मैंने बताया था कि यहाँ पे तंजोर पेंटिंग हो रही थी, हाँ तंजोर पेंटिंग, तो उसमें बताया था कि ये लकड़ियों वगैरह पे की जाती थी। अब जब लकड़ियों पे की जाती थी, ये देखिए walls, wooden panels, glass, paper, इन सब पे की जाती थी। और इसमें भी हमने जाना था कि सोने के पत्तों का, सोने को पीट पीट के पत्ते जैसी आकृति दी और इसका यूज किया जाता था। ठीक तंजोर पेंटिंग की तरह मैसूर पेंटिंग में भी हम देखते हैं कि पतले सोने के पत्ते का प्रयोग किया जाता है। और एक बहुत ही फेमस चीज है एवरीबॉडी, हाँ, मंदराचल पर्वत था और नाग वासुकी को रस्सी की तरह यूज किया गया था। मंदराचल पर्वत जो था वो मथनी की जैसे था और मथनी का बेस था जो वो भगवान विष्णु ने कुर्म का या कक्षप का अवतार लेकर के उसको बेस दिया था। तो मैसूर पेंटिंग की एक और काफी बेहतर विशेषता है जिसको कि हम गीशो वर्क कहते हैं। अब वो गीशो वर्क क्या है, गीशो का कार्य देखिए, जब भी किसी कैनवस के ऊपर, बहुत ध्यान से सुनो सभी लोग, कैनवस के ऊपर आजकल जो पेंटिंग की जाती है कैनवस के ऊपर की जाती है ना, ऐसे पीछे से स्टैंड होगा और जिसके ऊपर कर रहे होंगे वो कैनवस होगा। लोकेश कुमार, ओके हाय।
ठीक है, तो जब भी हम देखेंगे कि किसी कैनवस के ऊपर जब पेंटिंग की जाएगा, आ, पेंटिंग किया जाएगा और वो पेंटिंग अगर हम एक्रिलिक से कर रहे हैं, जैसे आज का पेंट होता है, आज का जो पेंट होता है, तो जब एक्रिलिक पेंट का यूज करते हैं कैनवस के ऊपर तो हम उसमें गीसो वर्क कहते हैं। गीसो वर्क क्या होता है? वो एक बेस पेंट होता है, मतलब कि व्हाइट कलर का होगा और उसको कैनवस के ऊपर पहले लगा दिया जाता था, और वो जब लगा देंगे तो कैनवस का हिस्सा थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ सा लगेगा, राइट। तो गीसो के बारे में देखिए, और उसके ऊपर फिर बाद में पेंटिंग की जाएगी। तो ये जो गीसो का कार्य है, गीसो पेंटिंग है, वो हमको देखने को मिलती है मैसूर पेंटिंग में। जहां पे पेंटिंग बनानी है वहां पे एक पेस्ट जो लेंगे जिंक ऑक्साइड का और अरबी गोंद का, अरबी गोंद, गोंद मतलब कि वो एडहेसिव की तरह तब तब तो जाके वो चीज चिपकेगी, और उसके बाद उस दोनों को मिला करके और उस कैनवस को या जहां पे भी ये हमारी मैसूर पेंटिंग करनी है वहां पे उसको अप्लाई कर दिया, लगा दिया। लगाने के बाद जब वो सूख जाएगा तो वो हिस्सा थोड़ा सा, अब जैसे भाई बेस है उससे जब आपने ये चीज लगा दी, पेस्ट लगा दिया, तो थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा, इसके ऊपर ये पेंटिंग करते थे, तो इसको हम बोलते हैं गीसो वर्क पेंटिंग। देखिए इंग्लिश में, Gesso work is a paste of zinc oxide and Arabic gum which is used to provide a little raised result of carving to those part of the painting which needs decoration. अब ऐसा क्यों किया जाता था कि मान लो कि पेंटिंग में किसी हिस्से को अगर हमें ज्यादा उसकी सजावट करनी है, जब ज्यादा सजावट करनी है तो हम क्या करेंगे, उस हिस्से में गीसो वर्क लगा देंगे। उस हिस्से में हम क्या करेंगे, जिंक ऑक्साइड और अरबिक गम का पेस्ट बनाया और लगा के सूखने दिया, और सूखने के बाद हम उसके ऊपर जो है खूब बढ़िया सा डेकोरेशन कर दिया। तो एक तरह का बेस पेस्ट होता था या बेस कलर होता था। आई होप कि एवरीबॉडी अंडरस्टूड दिस। अब इसकी थीम्स देखिए, थीम्स भी हम देखते हैं कि ज्यादातर मतलब रिलीजियस थीम्स ही हैं, धर्म से संबंधित ही ये थीम्स हैं, हिंदू मीथ्स पे, हिंदू महाकाव्यों पे, और बहुत ही इसमें जो महत्वपूर्ण चित्रकारी हमको देखने को मिलती है वो ये है कि जो हमारे भगवान गणेश हैं, गणपति मौर्य, उनको बैठाया दिखाया गया कि वो सिंहासन पे विराजमान है। फिर हमको दशावतार की भी पेंटिंग देखने को मिलती है, दशावतार विषय वस्तु पे आधारित। अब जो ये आप देख रहे हैं समुद्र मंथन का, तो यहाँ पे भगवान विष्णु को कच्छप अवतार को दिखाया गया है, इसका मतलब ये भी दशावतार पेंटिंग का एक हिस्सा हुआ। अगर हम पूरे दशावतारों की बात करें तो माना जाता है कि भगवान विष्णु ने दस अवतार लिए हैं। कहा है उन्होंने महाभारत में, अगर अर्जुन को ही कहा, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जब मतलब धर्म की हानि होती है और जब जब धर्म को चाहिए कि भाई उसको आगे बढ़ाया जाए, तब तब मैं जन्म लेता हूं, मैं नहीं, भगवान विष्णु जन्म लेते हैं अलग अलग रूपों में, और वही जो चीज़ है वो दशावतार है। तो सबसे पहला जन्म माना जाता है कि मीन अवतार है। भगवान विष्णु ने मीन का रूप लिया और मीन का रूप लेकर के और जो है जब पूरे पृथ्वी पे प्रलय आया, बाढ़ आई, ठीक है, आइस एज, ध्यान दीजिए आइस एज खत्म हुआ। जब आइस एज खत्म होगा तो क्या होगा, सारी की सारी बर्फ पिघल जाएगी और पिघलने के बाद से चारों तरफ से बहने, ये बहना शुरू कर देगी। जब वो बहना शुरू कर देगी तो चारों तरफ पानी पानी हो जाएगा। उस समय वेदों की रक्षा करने के लिए भगवान विष्णु ने मीन अवतार लिया था। फिर कूर्म अवतार आपने देख लिया, राइट, कूर्म अवतार देख लिया, ये हो गया दूसरा, ठीक है। फिर देखिए डार्विन का जो विकासवाद का सिद्धांत भी है, पहले मछली, उसके बाद से कछुआ, उसके बाद से हम देखते हैं वराह अवतार। कहा जाता है हिरण्यकश्यप के भाई जो हिरण्याक्ष थे उनको मारने के लिए भगवान ने सुअर का रूप धारण कर लिया था, क्योंकि उसको ये पता था हिरण्याक्ष को कि भगवान जो है वो कभी भी सुअर का रूप नहीं लेंगे, लेकिन भगवान ने वो भी किया, क्योंकि अगर धर्म की हानि हो रही है, किसी को मारना है, दुष्ट है, तो उसके लिए वो भी सही है। तो वराह अवतार उन्होंने हासिल किया, ये हो गया हमारा तीसरा, ठीक है। फिर चौथा उन्होंने क्या किया, नृसिंह अवतार लिया, नृसिंह अवतार, और हिरण्यकश्यप को मारा, प्रहलाद की रक्षा की, चौथा हो गया। अब देखिए फिर पांचवा क्या हुआ, पांचवा उन्होंने वामन का अवतार लिया और कहते हैं महाबली, जो महाबलीपुरम है, सॉरी महाबली जो हम जानते हैं ना, जिसके बारे में कथकली किया जाता है केरल में, राइट। तो वहां पे महाबली का शासन था, महा महादानी था, देवताओं को डर लगने लगा, तो उन्होंने विष्णु को वामन का अवतार लेने के लिए अनुग्रह किया। विष्णु गए वहां पे और उन्होंने उनसे तीन गज जमीन मांगी। एक गज में, एक पांव में उन्होंने पूरी पृथ्वी नाप दी, दूसरे में आकाश, फिर तीसरा उससे पूछा कहाँ रखो, उसने बोला मेरे सिर पे रख दो। उसके सिर पे रखा, मतलब उसको भी नाप दिया और उसको पताल में भेज दिया। पांच अवतार हो गए। फिर हम देखेंगे छठा, छठा हम कहते हैं कि परशुराम का अवतार है, परशुराम का अवतार, ठीक है। वो ऐसे ब्राह्मण थे जो कि युद्ध भी करते थे। फिर आ, मेघा वेलकम, कोई बात नहीं, लेट हो गई तो। फिर ये छह हो गया। फिर सातवां हम देते देखते हैं राम का अवतार, राम अवतार हो गया। फिर हम आठवां देखते हैं कृष्ण का अवतार, ठीक है, ये तो सभी जानते हैं इसके बारे में। फिर हम भगवान बुद्ध को भी विष्णु का अवतार मानते हैं, विष्णु का अवतार मानते हैं, तो हम यहां पे लिख सकते हैं बुद्ध अवतार, बुद्ध अवतार। और दसवां जो है, जो अभी नहीं हुआ है, जब कलयुग बहुत ही वो हो जाएगा, आगे आ जाएगा, तब कल्कि अवतार होगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं दशावतार। और इससे संबंधित पेंटिंग जो है वो हमको मैसूर की लघु चित्रकला शैली में देखने को मिलती है। वैसे ही लक्ष्मी की प्रतिमा है, लक्ष्मी की पेंटिंग मिलती है, सरस्वती की, राजराजेश्वरी की, श्री राम की, तो ये सारे जो है हमको देखने को मिलती हैं। हाँ, वो कल्कि अवतार है ऋषभ कुमार, बहुत अच्छा। तो ये पूरा था, हमने various regional school of paintings खत्म कर ली हमने। टोटल 24 अवतार, एक्चुअल में 24 अवतार का तो मुझे पता नहीं है, 10 अवतार जो काफी फेमस है हमारे महाकाव्यों में दिया गया है। प्रणव साहब आप जरूर यहाँ पे बताइएगा 24 अवतार कौन कौन से हैं। तो ये पूरी कंप्लीट हुई। कल जो हम पढ़ेंगे वो मॉडर्न पेंटिंग के बारे में पढ़ेंगे और कल हम पेंटिंग खत्म कर देंगे, ठीक है, modern painting. So everyone please be available tomorrow 7 PM, 7 बजे जरूर आइए, ठीक है। और 10 बजे से अभी मेरी हिस्ट्री की क्लास है Unacademy पे, सो प्लीज ज्वाइन अप। वहां पे हमने एक क्लास पहले ली है, दूसरी अगर आप ज्वाइन करते हैं तो वहां पे साथ साथ एंशिएंट हिस्ट्री भी आप पढ़ते रहेंगे। हाँ, ओनम भी मनाया जाता है, है बिल्कुल। तो अब हम चलते हैं, ये पूरा का पूरा आज का क्लास खत्म हुआ। देखिए Unacademy और द हिंदू जो न्यूज़पेपर आप पढ़ते हैं, ये दोनों के ही एसोसिएशन से, इन दोनों के मिलने से Unacademy समिट 2.0 ये हो रहा है, जो कि पूरा आप सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए कैसे प्रिपेयर करें ये फरवरी 20 और 21 को आपको बताया जाएगा। इन दो दिनों में बिल्कुल ही फ्री है। 70 आइकनिक स्पीकर्स आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, टॉक्स एंड डिस्कशन होंगे और 32 यहाँ पे वर्कशॉप होंगे। तो फटाफट रजिस्टर कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है। Unacademy कॉम्बैट है, आपको मैं कई बार से ये बताते आया हूँ, 34 ही देखा है, अच्छा 34 देखा है। बन्ना वर्मा जो अभी तक मुझे पता है, जो हम पढ़ते आए हैं, चूंकि दशावतार ही विषय वस्तुओं मिलते हैं तो वो 10 ही हैं, ठीक है। अगर ज्यादा होगा तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो the most competitive gamified UPSC CSE battle है Unacademy कॉम्बैट। 45 मिनट्स ये ऑलरेडी बहुत दिनों से चल रहा है, 45 मिनट्स होते हैं, 60 क्वेश्चन होते हैं, रिलेटिव स्कोरिंग होगी, फोर्टनाइटली कॉन्टेक्स्ट है ये। अमेजिंग प्राइजेस आपको यहाँ पे मिलेंगी, मैं प्राइजेस के बारे में बहुत पहले बता चुका हूँ। 28 फरवरी को है 11 AM, enrol कीजिए और मेरे कोड RYS10 का इसके लिए यूज कीजिए। तो यहाँ पे फिर से मैं आपको बता दूं कि ये जो है T dot M E Unacademy underscore Yashwant underscore Singh, ये मेरा टेलीग्राम आईडी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। जो भी पीडीएफ होंगी मैं वहां पे दे दिया करूंगा। I hope कि ये वीडियो काफ़ी आपको अच्छा लगा है। Subscription ले लीजिए, बेहतर है अगर आप काफ़ी सीरियस हैं तो। RYS10 ये मेरा कोड है, इसका इस्तेमाल कीजिए, 10% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड साथ में मिलकर के हम UPSC CSE को बिल्कुल ही क्रैक करेंगे, स्पेशली हिस्ट्री वाले पोर्शन की तो मैं आपने पूरे क्वेश्चंस का प्रकार देख ही लिया है और आप समझ ही गए हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और UPSC को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो you are on Unacademy platform, तो let's crack it. Thanks, जय हिंद।